नमस्कार दोस्तों जी, मेरा नाम है विवेक पांडे, बहुत बहुत स्वागत है teachers adda247। दोस्तों आपका emrs का एग्जाम है और आईसीटी के लिए आप एक टारगेट कर रहे होंगे कुछ ऐसे क्लास मुझे मिल जाए जिसमें टेन ऑन टेन की बात हो जाए, यानी कि हम सारे प्रश्न को सही कर पाए। और ऐसा ही संभवित प्रश्न की कोशिश में अभी आप लगे होंगे तो ये वीडियो उसी के लिए, ये क्लास उसके लिए। अगर आईसीटी में आप चाह रहे हैं कि टेन ऑन टेन की बात करें तो यहाँ पे एक सेकेंड,
बहुत बहुत स्वागत है teachers adda247। दोस्तों आपका emrs का
तो प्यारे बच्चों आज की वीडियो में जो हम चर्चा करने वाले हैं वो एक्सपेक्टेड हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज है, यानी कि ये पूरा सौ क्वेश्चन अगर आप कर लेते हैं तो इससे किसी भी तरह का क्वेश्चन बनेगा आपके एग्जाम में, आप इस लायक हो जाएंगे कि उस एग्जाम को अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। तो ज़्यादा समय नहीं लेंगे और चलिए बात करते हैं कि कैसे प्रश्न है आईसीटी में। थोड़ा सा आपको सिलेबस के बारे में बता दूं, सिलेबस आप अभी तक पढ़ रहे होंगे तो ये आइडिया लग गया होगा कि क्या है। तो बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के सवाल है, सिलेबस आपका ऑलरेडी गिवन भी है, आप देख सकते हैं वेबसाइट पे डाउनलोड करके और हमारे वेबसाइट पे भी। तो सिलेबस आपके दिमाग में, ये मैं कल्पना कर रहा हूं कि आपको ऑलरेडी ये पता है कि एग्जाम में सिलेबस क्या है। अब उस सिलेबस से क्वेश्चन क्या बन सकता है वो मैं आज आपकी क्लास में करवाने वाला हूं, ठीक है। ज्यादा समय नहीं, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन, पहला जो सवाल मैंने यहाँ पे लिया है वो लिया है मैंने हार्डवेयर से और हार्डवेयर से भी पोर्ट से लिया है। क्या है पहला सवाल? Which interface use to connect external hard drive to a computer. पूछा यह गया है कि अगर आपके पास कोई एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क अगर आपके पास है और उसको अगर आप अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं तो वो कौन से पोर्ट से करेंगे? ये पोर्ट से सवाल है। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर मेरा होगा यूएसबी पोर्ट होगा। पोर्ट क्या होता है? तो कंप्यूटर का वह पॉइंट जहां पे डिवाइस हम लोग कनेक्ट करते हैं उसको पोर्ट कहते हैं। यूएसबी पोर्ट होता है जो यूनिवर्सल पोर्ट है, जिसमें हम लोग पेन ड्राइव भी लगाते हैं, जिसमें हम लोग एक्सटर्नल हार्ड डिस्क भी लगाते हैं और तमाम चीज़ें जो हम वहां से कनेक्ट कर पाते हैं। आज के लॉर्ड में कीबोर्ड और माउस भी, वो भी यूएसबी से आना स्टार्ट हो गया। वैसे कुछ दो तीन चीज़ और नाम समझ लीजिए। एक पैरेलल पोर्ट होता है जो बेसिकली प्रिंटर में इस्तेमाल किया जाता है, सीरियल पोर्ट होता है जो बेसिकली मॉडेम वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है। तो टाइप ऑफ पोर्ट से भी आपके सवाल एग्जाम में बन सकते हैं, तो पोर्ट के बारे में जानकारी आपको होनी चाहिए। तो अब बाकी सारे पोर्ट के बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। Sir HDMI port high definition multimedia interface, एक ऐसा पोर्ट जो ऑडियो और वीडियो दोनों ट्रांसमिट करता है। वीजीए वीडियो ग्राफिक्स एरे है जो सिर्फ वीडियो ट्रांसमिट करने यानी कि मॉनिटर को और सीपीयू को कनेक्ट करने के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है वो वीजीए है, और इसमें टोटल पंद्रह पिन होते हैं, ये भी एग्जाम में बनेगा। साटा पोर्ट क्या होता है? जो हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड से कनेक्ट करता है, हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड से कनेक्ट करता है, उसे हम लोग कहते हैं आ, साटा पोर्ट। तो ये क्वेश्चन था पोर्ट से। पोर्ट क्या है? जो पॉइंट कंप्यूटर को कनेक्ट करता है। अगला question, what is the purpose of BIOS. BIOS का पर्पस क्या होता है? सबसे पहले बायोस समझिए।
बायोस मतलब होता है basic input output system. Computer start करने के लिए एक बेसिक इंस्ट्रक्शन होता है जो स्टोर कहाँ रहता है, वो मेरा रोम में स्टोर होता है। तो याद रखिए कंप्यूटर स्टार्ट करने का बेसिक इंस्ट्रक्शन जिसको हम लोग कहते हैं बायोस, और वो स्टोर रहता है रोम में। वो क्यों रखा जाता है ये सवाल पूछा गया है। बिल्कुल ये पीजीटी आईसीटी की क्लास है। तो पहला सवाल आपके सामने है कि manage the flow of data between the CPU and memory, ये काम नहीं करेगा। Control the power supply to the computer, या फिर हम लोग बात करते हैं ये भी काम नहीं करेगा। Provide communication between the CPU and operating system, जी नहीं। Initialize the hardware and boot the computer, बिल्कुल याद रखिएगा बायोस एक ऐसा इंस्ट्रक्शन है जो कंप्यूटर स्टार्ट करने के लिए जो बेसिक निर्देश चाहिए वो मेरा बायोस होता है। आप कंप्यूटर को ये नहीं कहते कि कंप्यूटर स्टार्ट कर रहे हैं, हम लोग ये कहते हैं कि कंप्यूटर को बूट कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, जब हम कंप्यूटर को बूट कर रहे होते हैं तो सबसे पहले वहां पे बायोस काम करता है, और बायोस कहां स्टोर रहता है, तो वो रोम में स्टोर होता है। बायोस का काम क्या है, basic input output system check करना, और उसके बाद होता है पोस्ट का काम। पोस्ट का क्या काम होता है, इसका काम है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। सारा हार्डवेयर को चेकिंग कौन करता है, तो वो पोस्ट करता है। और उसके बाद कौन है, उसके बाद मेरा लोडर आता है। लोडर एक ऐसा प्रोग्राम है जो सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को सीपीयू से, हार्ड डिस्क से रैम में ट्रांसफर करता है, और उसके बाद सीपीयू का काम होता है। तो इसे कहा जाता है सीक्वेंस ऑफ बूटिंग। बायोस जो बेसिक इनपुट सिस्टम चेक करता है, पोस्ट जो सारा हार्डवेयर चेक करता है, और लोडर जो लोड करता है ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड डिस्क से रैम। तो this is the sequence of booting. कभी कभी इसका यूज भी पूछा जा सकता है, बायोस क्या करता है, पोस्ट क्या करता है, लोडर क्या करता है, या नॉर्मल से इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है। बस इतना ही याद रखिएगा। तो this is about the computer booting. Computer start करने को बूटिंग कहते हैं। कंप्यूटर जब फर्स्ट टाइम स्टार्ट होता है उसको कोल्ड बूट कहते हैं। कंप्यूटर जो रीस्टार्ट होता है उसको वार्म बूट कहते हैं। ये भी कहीं कॉपी में लिख लेना, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। चलिए अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला सवाल क्या, what type of memory is non volatile and retain data even when the power is turn off. इनमें से कौन सा ऐसा मेमोरी है जो मेरा अस्थायी मेमोरी होता है, ठीक है, सॉरी वोलेटाइल कहने का मतलब है अस्थायी मेमोरी। इनमें से कौन सा ऐसा मेमोरी है जो अस्थायी मेमोरी है? तो मेरे प्यारे बच्चों याद रखिएगा कि वो मेमोरी जो डेटा, सॉरी, वो मेमोरी जो पावर बंद हो जाने के बाद भी डेटा रिटेन करता है उसे हम लोग कहते हैं वोलेटाइल मेमोरी, ठीक है। दो तीन पॉइंट है जो आपको समझना चाहिए कि कंप्यूटर की मेमोरी की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, यानी कि उसको विशेषता के आधार पर दो भाग में बांटा गया। कौन कौन? तो एक मेरा वोलेटाइल मेमोरी होता है और एक मेरा नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता है, एक मेरा नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता है, ठीक है। सर वोलेटाइल मेमोरी किसे कहते हैं? वो मेमोरी जो भूल जाए वो वोलेटाइल, यानी कि कंप्यूटर में जैसे पावर सप्लाई बंद होगा वो भूल जाएगा, वो वोलेटाइल होता है। सर कौन कौन वोलेटाइल होता है? बेटा आपका रैम है वो वोलेटाइल होता है, बेटा आपका कैचेस मेमोरी है वो वोलेटाइल होता है, बेटा आपका रजिस्टर है जो सीपीयू के अंदर इस्तेमाल होता है वो आपका वॉलेटाइल है। तो ये तीनों वॉलेटाइल है। सर नॉन वॉलेटाइल में कितना क्या आता है? तो बेसिकली नॉन वॉलेटाइल में मेरा रोम आता है और जितना भी सेकेंडरी मेमोरी होता है, जैसे कि हमारा हार्ड डिस्क हो गया, जैसे कि फ्लॉपी डिस्क हो गया, जैसे कि सीडी हो गया, जैसे कि मेरा डीवीडी हो गया, जैसे कि मेरा पेन ड्राइव हो गया, ये सब मेमोरी क्या होता है? ये नॉन वॉलेटाइल। तो नॉन वॉलेटाइल कहने का मतलब है कि जो नहीं भूले वो नॉन वॉलेटाइल, जो भूल जाए वो वॉलेटाइल। वॉलेटाइल को लगातार पावर सप्लाई चाहिए, नॉन वॉलेटाइल को लगातार पावर सप्लाई नहीं चाहिए। कंप्यूटर बंद होने के बाद डेटा खो कौन देता है? तो वॉलेटाइल। कौन नहीं खोता है? तो नॉन वॉलेटाइल। किसका क्या एग्जाम्पल, ये भी दिमाग में रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। चलिए अब बात करते हैं, ऑप्शन में चेक करते हैं पूछा क्या था, कौन सा नॉन वॉलेटाइल है। तो मेरा ये मेरा रोम है वो मेरा नॉन वॉलेटाइल हो गया, बाकी सारा मेरा वॉलेटाइल है। ठीक है, समझ में आ गया। एक बार सेशन को शेयर कीजिएगा ताकि अधिक से अधिक बच्चों तक लाभ पहुंच पाए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये सवाल है, ये भी हार्डवेयर से लिया गया है। Which type of printer use a print head and a strike as ink soaked ribbon to produce character on the printer? पूछा ये गया है कि इनमें से कौन सा ऐसा प्रिंटर है, इनमें से कौन सा ऐसा प्रिंटर है जिसमें हेड का इस्तेमाल किया जाता है और रिबन में ऐसे हेड है वो हिट मारता है और प्रिंट करता है। यानी आप इसको ऐसे समझिए कि इनमें से कौन सा ऐसा प्रिंटर जो प्रिंट करने का तरीका कुछ ऐसा होता है कि ये आपका मान लीजिए कि पेपर है, पेपर के ऊपर एक ऐसा रिबन लगा हुआ और रिबन के ऊपर ऐसा हेड लगा हुआ है, तो ऐसे head ribbon head ribbon touch touch करके प्रिंट करता है। तो ऐसा कौन सा प्रिंटर होता है, यही आपसे पूछा गया है। तो मेरे प्यारे बच्चों थोड़ी सी जानकारी आपको ये मैं बता दूं। पूछा गया print head and strike on ink soaked ribbon. तो बेसिकली आप दो तीन चीज पॉइंट याद रखिएगा कि प्रिंटर जो बेसिकली होता है वो दो तरह से होता है। एक मेरा इंपैक्ट प्रिंटर होता है और एक मेरा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है। एक मेरा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है प्यारे बच्चों, ठीक है। इंपैक्ट प्रिंटर किसे कहते हैं, जो अभी मैंने बताया, एक ऐसा प्रिंटर जो इंक और पेपर एक दूसरे को टच करता है उसे इंपैक्ट प्रिंटर कहते हैं, जिसमें हेड और रिबन का इस्तेमाल किया जाता है उसे इंपैक्ट प्रिंटर कहते हैं। और दूसरा नॉन इंपैक्ट में क्या होता है, जिसमें कार्ट्रेज का इस्तेमाल होता है। इसमें इंक और पेपर एक दूसरे को डायरेक्ट टच करेगा, इसमें इंक और पेपर एक दूसरे को टच नहीं करेगा। इसकी क्वालिटी खराब होती है, इसकी क्वालिटी अच्छी होती है। आ, इस थोड़ा सस्ता होता है, ये थोड़ा सा महंगा होता है। सर एग्जाम्पल क्या है, तो याद रखिएगा इंपैक्ट में एग्जाम्पल मेरा है रैम, इंपैक्ट का सॉरी इंपैक्ट का एग्जाम्पल मेरा होता है डॉट मैट्रिक्स, डॉट मैट्रिक्स है वो इसका एग्जाम्पल होता है। आपका चेन प्रिंटर है वो इसका एग्जाम्पल होता है। आपका डेजी व्हील है वो इसका एग्जाम्पल होता है। डॉट मैट्रिक्स हो गया, चेन प्रिंटर हो गया, डेजी व्हील हो गया, और मैं बता डॉट मैट्रिक्स चेन हो गया, डेजी व्हील हो गया, और एक और या ड्रम प्रिंटर, ड्रम प्रिंटर, ये सब मेरा होता है इंपैक्ट प्रिंटर। नॉन इंपैक्ट में क्या आता है, तो हमारा लेजर प्रिंटर है, जो नॉर्मली ऑफिस वगैरह में देखते हो वो लेजर प्रिंटर हो गया, वो मेरा हाँ बिल्कुल, ये लाइब्रेरियन के लिए भी क्लास हो जाएगी। हर कोई भी एग्जाम में आईसीटी आ रहा है, ये वीडियो पूरा देख लो, काम आपका हो जाएगा। चलिए, तो लेजर प्रिंटर हो गया, वो हमारा नॉन इंपैक्ट में। इसके अलावा इंक जेट प्रिंटर है, वो भी मेरा उसी कैटेगरी में आ जाएगा। अगर मैं बात करता हूं बबल जेट के बारे में तो वो भी मेरा इसी कैटेगरी में आ जाता है। हम बात करते हैं थर्मल प्रिंटर के बारे में, वो भी मेरा इसी कैटेगरी में आता है। थर्मल प्रिंटर क्या होता है? वो प्रिंटर जो एटीएम वगैरह में देखते हो ना, वो आपका थर्मल प्रिंटर है। लेजर प्रिंटर जो ऑफिस वगैरह में देखते हो या जेरोक्स में जो देखते हो, वो आपका हो गया लेजर प्रिंटर। तो ये सब इसके बारे में हो गया। तो राइट आंसर क्या हो गया? पूछा क्या गया था जिसमें हेड और स्ट्राइक करता है इंक, हेड और इंक है एक दूसरे को स्पर्श करता है, यानी इंपैक्ट के बारे में पूछा गया था। अब देख लो कि इनमें से कौन सा इंपैक्ट है। तो ये मेरा तो नॉन इंपैक्ट है, ये मेरा नॉन इंपैक्ट है, ये भी मेरा नॉन इंपैक्ट है, और ये भी मेरा, ये मेरा इंपैक्ट है, ये मेरा इंपैक्ट। तो आंसर मेरा क्या हो गया? सी मेरा आंसर हो गया। तो आपको दो तीन जानकारी रखना पड़ेगा कि इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है, प्रिंटर के की, की, क्या क्या खासियत होती है। इससे अगर क्वेश्चन बनेगा तो आप तैयार हो जाइएगा। एक पॉइंट और लिख लो कि प्रिंटिंग की जो स्पीड होती है ना, स्पीड होती है वो सीपीएस में मेजर किया जाता है। सीपीएस यानी कि कैरेक्टर पर सेकेंड, और पीपीएम में भी यानी कि पेज पर मिनट, और फिर मेरा एलपीएम में यानी कि लाइन पर मिनट। तो सीपीएस, पीपीएम और एलपीएम है जो स्पीड मेजर किया जाता है। और किसी भी प्रिंटिंग की जो क्वालिटी होती है वो आपका डीपीआई में मेजर किया जाता है, डॉट, डॉट पर इंच में। तो इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है कभी कभी एग्जाम में, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। आ, स्पीड हो गया, ये सब कुछ हो गया, और तो कुछ बचा नहीं यहाँ पर, लगभग सब बता दिए। चलिए कुछ और होगा तो चर्चा कर लेंगे। अगला question, which printing technology spray tiny droplet ink onto the paper create a image on text। Already हम बता चुके हैं कि इनमें से कौन सा ऐसा प्रिंटर है जिसमें क्या किया जा रहा है, spray tiny droplet of ink onto the paper, यानी कि स्प्रे करके काम कर रहा है, ठीक है। अभी दे दे पीडीएफ पंकज कुमार बेटा, अभी दे दे, अभी दे दे प्रिंटर बता दो, बिना पढ़ाए पीडीएफ ही पहले दे दे। ये सबसे बड़ा मतलब समस्या हमारे देश का, क्या करें। चलिए, तो ये काम कौन करता है जिसमें बेसिकली स्प्रे किया था टीनी ड्रॉपलेट का, तो वो अगर मैं बात करता हूं यहां पे तो वो क्या होगा, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी स्प्रे, तो यहाँ पे मेरा थर्मल है, थर्मल में स्प्रे का काम नहीं होगा, लेजर का काम नहीं होगा, inkjet spray tiny droplet of ink on to the paper create image on text, तो ये काम मेरा लेजर प्रिंटर करेगा। ये कौन करेगा? तो ये मेरा लेजर प्रिंटर करेगा, बिल्कुल राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये प्रिंटर से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, प्रिंटर के बारे में याद रखिएगा कौन किसका एग्जांपल है, कौन किस कैटेगरी में आता है, that is important for us. अगले क्वेश्चन पे बात, नहीं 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 नहीं, इंपैक्ट नहीं होगा। इंपैक्ट क्या होता है ना, एक दूसरे को टच करता है, यहां पे पूछा क्या, अच्छा ठीक ठीक ठीक, और spray tiny droplet of ink, spray करने का बोल, छिड़कता है, टच का सेंस नहीं निकल रहा, एक सेकंड, नहीं नहीं, बेसिकली ये बोल रहा है ना कि ऊपर से ही स्प्रे कर रहे हैं, ऊपर से ही स्प्रे कर रहे हैं, ये टच कर, अगर टच का सेंस निकलता तब इंपैक्ट होता है, ठीक है। चलिए लेजर हो। अगला question, which type of input device use to connect and movement of object in the computer screen. तो किसी भी ऑब्जेक्ट को कंट्रोल करने के लिए या मूवमेंट करने के लिए इनमें से किसका इस्तेमाल करते हैं? तो मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं माउस को। तो माउस समझ में आ गया क्या क्या है, क्लियर है? तो माउस है जो किसी भी ऑब्जेक्ट को मूवमेंट या किसी भी ऑब्जेक्ट को कंट्रोल करने के लिए इसका को इस्तेमाल किया जाता है। तो राइट आंसर मेरा हो गया माउस, ठीक है। अब दो तीन पॉइंट है और समझ लीजिए कि सर माउस क्या है, तो माउस को हम लोग पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं। माउस माउस को हम लोग पॉइंटिंग डिवाइस है, उसे हम लोग पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं। सर कीबोर्ड क्या है? कीबोर्ड मेरा स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड मेरा स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइस है, ये भी दिमाग में रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है। कीबोर्ड में टाइप ऑफ की से दिमाग में रखिएगा, एग्जाम के लिए पूछा जाएगा। एग्जाम में टाइप ऑफ की से दिमाग में रखिएगा। ऑलमोस्ट तो सब आपको पता होना चाहिए, लेकिन दो तीन की है जो शायद आप कंफ्यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि टॉगल की क्या होता है, तो टॉगल की मेरा क्या होता है, जैसे हमारा कैप्स लॉक हो गया, जैसे हमारा नम लॉक हो गया, जैसे कि हमारा स्क्रॉल लॉक हो गया, इसको हम लोग कहते हैं टॉगल की। उसके बाद अगर टॉगल की हो, caps lock, num lock, scroll lock, उसके बाद हमारा होता है एक मॉडिफायर की, एक हमारा होता है मॉडिफायर की, और इसको हम लोग कॉम्बिनेशन की भी कहते हैं, कॉम्बिनेशन की भी कहते हैं। तो कॉम्बिनेशन की में मेरा क्या होता है, तो कॉम्बिनेशन की में मेरा कंट्रोल आता है, कंट्रोल आता है, मेरा अल्ट आता है और मेरा शिफ्ट आता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों टाइप ऑफ की से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, टाइप्स ऑफ की से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। तो ये toggle key, caps lock, num lock, scroll हो गया, और ये मेरा मॉडिफायर की। इसके अलावा दो तीन नाम और है, जैसे कि अल्फा न्यूमरिक की, जीरो से नाइन तक नम और ए टू जेड, ये अल्फा न्यूमरिक की कहा जाता है। जितना सिंबल होता है उसको स्पेशल की कहा जाता है। इसके अलावा एंटर है, वो एंटर के नाम से जाना जाएगा। और इसके अलावा जितने एरो होते हैं ना, अप डाउन, ये सबको नेविगेशन की कहा जाता है। तो टाइप ऑफ की से भी क्वेश्चन आपका बन सकता है एग्जाम में, ये याद रखिएगा। ज्यादा बच्चा इसको भूलता है, इसमें कंफ्यूजन ज्यादा होता है, तो ये मैंने ऑलरेडी बता दिया। तो इसके अलावा आप बाकी ऑप्शन से टिक आउट कर लीजिएगा। हाँ, नेविगेशन में याद रखिएगा क्या क्या होता है। नेविगेशन में हमारा आ जाता है दो तीन पॉइंट। नेविगेशन में हमारा आ जाता है, जैसे हम लोग बात करते हैं एरो वाला, पेज अप पेज डाउन, ये आ जाएगा। होम और एंड है, ये सब मेरा नेविगेशन की की कैटेगरी में आता है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा हो गया। तो अब इसके अलावा और क्या, कौन सा पॉइंट आपको दिक्कत करेगा? प्रिंटर आपको मालूम है, ऑलरेडी बता दिए। प्रोजेक्टर भी आपका क्या है, ये आउटपुट डिवाइस है, प्रोजेक्टर भी आपका आउटपुट डिवाइस। प्यारे बच्चों, आप इनपुट क्या होता है और आउटपुट क्या होता है, कौन सा ऐसा डिवाइस है जो इनपुट आउटपुट दोनों होता है? अगर कॉपी है तो साइड में लिख लो। हमारा मॉडेम जो है ना, वो आपका इनपुट आउटपुट दोनों होता है। हमारा डिजिटल कैमरा जो है ना, वो मेरा इनपुट आउटपुट दोनों होता है। इवन कि पेन ड्राइव को भी कहीं ना कहीं इनपुट आउटपुट बोथ कहा जाता है। तो ये भी कहीं कॉपी में लिख लेना, कहीं एग्जाम में इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, what is the purpose of optical character recognition.
ओसीआर एक इनपुट डिवाइस होता है, इसका पर्पस क्या होता है? To convert printed text into digital format. तो बेसिकली इसका यही पर्पस होता है कि किसी भी प्रिंटेड टेक्स्ट को डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट करना, वो मेरा ओसीआर होता है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। इसके अलावा दो तीन और है जो आपको समझना चाहिए, जैसे एमआईसीआर होता है। एमआईसीआर क्या है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, जो चेक को वेरिफिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद हमारा होता है क्यूआर कोड। क्यूआर का मतलब होता है क्विक रिस्पॉन्स, बगल में लिख लो जिसके बारे में बताते जा रहे हैं। एमआईसीआर हो गया, क्यूआर हो गया, उसके बाद ओसीआर तो ऑलरेडी बता चुके हैं। ओएमआर होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर जो ऑफलाइन ओएमआर आंसर शीट को रीड करता है। तो ये सब एक तरह का स्कैनर ही होता है, ये सब एक तरह का स्कैनर होता है, सबका यूज है वो अलग अलग है। जैसे एमआईसीआर का हो गया चेक वेरिफिकेशन में, क्यूआर का हो गया, आपने देखा होगा क्यूआर कोड पेटीएम वगैरह में यूज करते हो, और ओएमआर हो गया जो ऑफलाइन एग्जाम जो होता है उसके आंसर शीट को रीड करने के लिए। अच्छा, एक पॉइंट और यहाँ पे समझ लो, एक और हाँ, एक होता है बीसीआर, बार कोड रीडर। जब भी हम लोग मॉल वगैरह में जाते हैं तो प्रोडक्ट को डी रीड करने के लिए जो होता है उसे बीसीआर कहा जाता है। तो एग्जाम में पूछा जाएगा कि बीसीआर प्रोडक्ट डिटेल को कौन रीड करता है, तो वो मेरा बीसीआर करता है। एक, एक दो नाम और जान लो, आपने नाम सुना होगा, क्या उसको कहते हैं यार, बीसीआर हो गया, पीसीआर हो गया, एक नाम और समझ लो, आ, मैं भूल, हाँ एक नाम हमारा होता है पोस्ट, आ, नहीं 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 एक नाम मैं भूल रहा, पीओएस, सॉरी हाँ पीओएस, पॉइंट ऑफ सेल, जो स्वैप मशीन है उसको पीओएस कहा जाता है। हाँ बिल्कुल, ये तो ये तो कंप्यूटर है, ये टच स्क्रीन, ये तो कंप्यूटर ही है। ये आपका जो स्क्रीन दिख रहा है, ये मॉनिटर, ये आपका आउटपुट डिवाइस मेरे हाथ में है ना, ये इनपुट डिवाइस है जिससे मैं लिख रहा हूं, ठीक है। ये तो सॉफ्टवेयर के वजह से लिखा जा रहा है। अब देखो आपके मोबाइल के टच स्क्रीन में और इसके टच स्क्रीन में फर्क होता है। ये क्या है कि अगर वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं होगा तो काम नहीं करेगा, लेकिन मोबाइल में क्या कहीं भी हम लोग काम कर सकते हैं। तो ये दोनों का कहानी अलग अलग है, ठीक है। इसको डिजिटल बोर्ड कहा जाता है, ठीक है। तो ये कुछ सॉफ्टवेयर और इसके साथ ये भी दिया जाता है, इसके बिना नहीं लिख पाएंगे, ये नहीं तो हम हाथ से भी लिख सकते हैं, ये भी काम करता है, ठीक है। तो ये इसके पीछे कहानी है। तो ये आपका एक डिजिटल बोर्ड है जो कहीं ना कहीं एक तरह से आपका कह सकते हैं कि ये बोथ की कैटेगरी, सॉरी ये मेरा आउटपुट की कैटेगरी में सिर्फ आएगा और इनपुट के लिए हम ये रखे हुए हैं हाथ में, ठीक है। चलो next question, which input device use stylus और डिजिटल पेन। अभी आ गया सवाल यहाँ पे, इनमें से कौन सा है जिसमें स्टाइलस का इस्तेमाल किया था? स्टाइलस क्या होता है? स्टाइलस बेसिकली एक तरह का, जैसे ये मेरा पेन है ना, अभी तो मेरा स्टाइलस टूट गया तो हम एक पेन से काम चला रहे हैं, तो इसी तरह का एक पेन होता है जिसपे हम ये लिख रहे होते हैं। तो बेसिकली ये पूछा गया है कि स्टाइलस का जो इस्तेमाल होता है वो किसके साथ किया जाता है? तो स्टाइलस का इस्तेमाल वो ग्राफिक्स टैबलेट के साथ किया जाता है। आप कभी भी ये नोटिस करना कि अभी हम लोग अगर बैठ के क्लास लेते हैं तो हम हमारे पास एक ऐसा पेड होता है और उसके ऊपर ऐसे हम लिख रहे होते हैं, तो उसे ही कहा जाता है ग्राफिक्स टैबलेट, जो एक तरह का इनपुट डिवाइस है। तो ग्राफिक्स टैबलेट में क्या है, एक सरफेस होता है और एक पेन होता है, वो यूटिलाइज किया जाता है। कभी भी बैठ के हम लोग जब क्लास लेते हैं तो इसका देख रहे होंगे। तो ये मेरा ग्राफिक्स टैबलेट हो गया as a input device. Mouse भी आपका इनपुट डिवाइस है, ट्रैक पैड भी एक तरह का इनपुट डिवाइस है, जॉयस्टिक भी एक तरह का इनपुट डिवाइस है। जॉयस्टिक का क्या यूज है, तो जॉयस्टिक का यूज होता है वीडियो गेम को खेलने में। तो ठीक है, तो ये सब इसके बारे में, आपके बारे में, ठीक है, समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं, एवरीथिंग इज क्लियर है एकदम वन बाय वन। यहां से बस देखो जितना भी डिवाइसेस है ना, कौन किसका नाम है, सॉरी कौन किस कैटेगरी में आता है, किसका क्या यूज है, ये दिमाग में रखना, एग्जाम आपका पार हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। हाँ, एक थोड़ा सा ये कन्वर्जन पे आ गया मेरे प्यारे बच्चों, ये मैं चाहूंगा कि ये क्वेश्चन नहीं पूछे, ठीक है, क्योंकि बहुत तरह तरह का कन्वर्जन है। ये एक सवाल है जो शायद बन सकता है एग्जाम में, जिसकी संभावना थोड़ा सा कम मेरे को लगता है, लेकिन फिर भी हर तरह का पॉसिबल सवाल मैं करवाना चाहता हूं, that's why मैंने ये लेते आया है कि ये मेरा एक बाइनरी नंबर है, इसको हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, जब भी आपको बाइनरी से हेक्साडेसिमल कन्वर्ट करना होगा ना, यानी सवाल मेरा बाइनरी में और लाना मेरा हेक्साडेसिमल में, ये वाला पार्ट है, तो हम करेंगे क्या, बेसिकली हम करेंगे चार चार का पेयर लगाएंगे। लो भाई, ये चार का पेयर लग गया, ये नहीं तो यहाँ पे चार का पेयर लग गया, ये नहीं तो यहाँ पे चार का पेयर लग गया, ये नहीं तो यहाँ चार का पेयर नहीं लग रहा है तो खुद से जीरो बैठा के पेयर लगा दो। इधर भी क्या कर रहा है, एक दो तीन चार और एक दो तीन चार, तो यहां नहीं कम हो रहा है तो दो जीरो बैठा दो। याद रखिएगा, जब भी अगर आपको बाइनरी से हेक्साडेसिमल पूछा जाए, जितना भी बाइनरी नंबर होगा चार चार का पेयर लगा दीजिए। ठीक है सर, हम पेयर लगा रहे हैं। उसके बाद क्या करना है, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, और इधर क्या करना है, आठ चार दो एक, आठ चार दो एक, ठीक है। तो ये इधर ऐसे और इधर ये ऐसे, ये वाला चीज आपको करना होगा, ठीक है। चलिए, तो दो तीन चीज यहां पे समझ में आ गया, क्या होता है क्या नहीं होता। अब दो तीन पॉइंट और समझिए। पहला स्टेप हो गया कि एक दो चार चार का पेयर लगा लिया, उसके बाद एक दो चार आठ लिख दिए। तीसरा स्टेप होगा हर पेयर से जीरो को हटा दो। तो इस पेयर से अगर जीरो को हटा दे तो यहां पे क्या बचा, आठ चार बारह और दो चौदह बचा। वेरी गुड। अगर इस पेयर से, अगर ये मेरा पेयर बटा है, यहां से अगर जीरो गायब कर दिए तो क्या मिला, चार और एक पांच मिला। यहां से अगर हम जीरो गायब कर दिए दोनों तो क्या मिला, आठ और एक नौ मिला। यहां से अगर हम गायब कर दिए चार पांच छह एक सात मिला, यानी कि सात नौ पांच और चौदह मिला। इधर से अगर इसको हम गायब कर दिए तो क्या मिला, तो पॉइंट के बाद मुझे एक मिला और यहां पे मुझे को चार मिला, यानी एक और चार मिला, ठीक है। तो ये मैंने क्या लिखा, और ट्रैक बॉ ट्रैक मैं बता देता हूं थोड़ा सा नीलम, सात नौ नौ पांच चार हो गया। ये रूल है, आपको ये समझना पड़ेगा कि जब भी आपको बाइनरी से हेक्साडेसिमल करना है, करना यही होगा, जितना भी बाइनरी नंबर होगा चार चार का पेयर लगाना और एक दो चार आठ एक दो चार आठ लिख देना। इतना जब हो जाएगा उसके बाद हर पेयर से जीरो को हटा देना यानी डिलीट कर देना और जितना बचेगा उसको जोड़ देना। जब ये जोड़ का काम हो जाएगा तो हर पेयर से, जैसे ये इससे मिलाइए, इससे मिलाइए, इससे मिलाइए और इससे मिलाइए चौदह, ये आपका आएगा। लेकिन हेक्साडेसिमल में होता क्या है कि हेक्साडेसिमल का मतलब होता है जीरो से एफ, यानी कि जीरो से नाइन होता है, उसके बाद टेन नहीं लिख के वहां पे ए लिखते हैं, उसके बाद इलेवन नहीं लिख के हम बी लिखते हैं, उसका ट्वेल्व नहीं लिख के हम सी लिखते हैं, थर्टीन नहीं लिख के हम डी लिखते हैं, फोर्टीन नहीं लिख के हम ई लिखते हैं और फिफ्टीन को नहीं यहाँ पर एफ लिखा जाता है। तो फोर्टीन है आंसर, तो क्या होगा यहाँ पे फोर्टीन के जगह पे ई हो जाएगा, यानी कि सात नौ पाँच ई पॉइंट एक और चार, ठीक है। तो ये मेरा राइट आंसर हो गया, सात नौ पाँच ई एक और चार, option number A is the right answer. समझ में आ गया? तो आ, तो प्यारे बच्चों ये याद रखिएगा, इस बात कन्वर्जन किसी का भी पूछा जा सकता है, थोड़ा सा आपको इसका पूरा टाइप पढ़ना पड़ेगा। मैं चाह एक ही क्वेश्चन आएगा तो इसमें छह सात तरह के टाइप होता है, उसमें चले जाएंगे तो बहुत समय कंज्यूम हो जाएगा, लेकिन अगर आएगा तो भ्रमित मत होना, टाइप में बहुत ईजी तरीका होता है, मैं चाहूंगा कि नहीं आए, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन में। हाँ, कभी कभी ये पूछा जा सकता है कि हेक्साडेसिमल टोटल कितना अल्फाबेट होता है, छह अल्फाबेट होता है, ये दिमाग में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर अभी नौ ही क्वेश्चन हुआ, जल्दी बात करते हैं। Which type of input device use to read and convert printed text and image into digital form, यानी कि टेक्स्ट को डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए प्रिंटेड टेक्स्ट को, प्रिंटेड टेक्स्ट यानी कि आपके पास कोई पेज में लिखा हुआ है कोई चीज और उसको आप चाह रहे हैं कि कंप्यूटर में डाल दें, मेरा नोट्स है, मैं चाह रहा हूं कि पीडीएफ फॉर्म में कंप्यूटर में डाल के आप तक भेज दूं, तो हम किस डिवाइस का इस्तेमाल करेंगे? हम इस्तेमाल करेंगे स्कैनर का। स्कैनर क्या होता है? स्कैनर मेरा एक ऐसा डिवाइस होता है, एक ऐसा इनपुट डिवाइस होता है जो बेसिकली काम करता है हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में ये कन्वर्ट करता है, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में ये कन्वर्ट करता है, ठीक है। ये हमारा हो गया इसके बारे में, I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब एक बच्चे का ऐसा ट्रैक ट्रैक बॉल क्या होता है? ट्रैक बॉल एक तरह का माउस तरह का ही होता है, ट्रैक बॉल एक तरह का माउस होता है। एक होता है टच पैड, तो टच पैड क्या होता है? जो लैपटॉप का जो माउस है उसको टच पैड बोला जाता है। तो ये सब आपका इनपुट डिवाइस ही हमारा है। तो ये समझ में आ गया कि क्या है स्कैनर हमारा इनपुट डिवाइस हो गया, काम क्या है तो हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करना। वेबकैम आपको मालूम है कैमरा होता है, माइक आपको मालूम है, ये भी ये भी एक तरह का इनपुट डिवाइस है, और टच स्क्रीन आपका एक तरह का इनपुट डिवाइस है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं इनपुट आउटपुट दोनों होगा, जी नहीं, टच स्क्रीन सिर्फ इनपुट होता है, ठीक है। स्क्रीन अलग है, टच के लिए अलग से वहां पे एक पैनल लगाया जाता है, तो वो आपका टच स्क्रीन एग्जाम में ही पूछा जाएगा, तो इनपुट ही पे टिक कीजिएगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगले सवाल में। अगला क्वेश्चन क्या है? Which output device allow visually impaired user to read the content of display on the screen, यानी आप अगर, अगर कोई ऐसा इंसान है जो आंखों से अंधा है, तो आंखों से अंधे वाले बच्चों के लिए अगर स्क्रीन पे कुछ पढ़ना है तो इनमें से किसका इस्तेमाल करेगा? तो बेसिकली वो मॉनिटर का इस्तेमाल करेगा, जी नहीं, आंख से अंधा है तो ये क्या करेगा, तो which output device allow, तो बेसिकली क्या होता है, आ, विजुअली लिखा है ना, अलाउ यूजर इम्प्रेली विजुअली इंप्रेस, तो बेसिकली क्या करेगा, स्क्रीन रीड माने स्पीकर लगा होगा, विजुअली रिकॉग्नाइज्ड होगा, यानी कि बोल बोल के वो सुन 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 के पढ़ाई कर रहा होगा जो अंधा होगा। तो बेसिकली उसको हम क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं विजुअली इम्प्रेस्ड यूजर, विजुअली यानी देख नहीं सकता है तो वो क्या करेगा, तो अगर यहाँ पे हम बात करते हैं तो बेसिकली स्पीकर के माध्यम से वो काम कर सकता है जो अंधों के लिए ये होगा। नहीं नहीं, स्क्रीन रीडर, एक सेकेंड, बहुत अच्छा सवाल है, एक सेकेंड। स्क्रीन रीडर पे अगर मैं बात करता हूँ, स्क्रीन रीडर में क्या होगा, दिखता है सिर्फ, सुन आ, सुना, एक सेकंड, हाँ नहीं बिल्कुल सही है, नहीं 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 सही है सही है, आजकल का स्क्रीन रीडर में स्पीकर भी लगा होता है, sorry sorry sorry, screen reader is the right answer, क्योंकि स्क्रीन रीडर में आजकल स्पीकर भी लगा होता है, यानी कि रेलवे में आपने देखा होगा कि यात्री के, नहीं नहीं, screen reader is the right answer because railway station में आपने देखा होगा जो लिखा होता है कि प्लेटफॉर्म संख्या पांच पे ट्रेन आ रही है, तो वो लिखता भी जाता है और बोलता भी जाता है, तो हमारे अंधे भी होंगे फिर भी सुन लेंगे। तो राइट आंसर मेरा यहाँ पे बिल्कुल सही है, screen reader is the right. जो रेलवे वगैरह में आप देखते हो ना कि लिखता है, जो भी अनाउंसमेंट होता है वो फ्लैश होता है एयरपोर्ट में, रेलवे में, उसी के बारे में बात बोला जा रहा है, तो ये ठीक है, राइट आंसर मेरा स्क्रीन हो गया। बाकी के बारे में यूजेस आपको मालूम है, कोई दिक्कत है नहीं बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है, the primary purpose of caches memory in computer. Computer में प्राइमरी पर्पस का क्या, कैचेज मेमोरी का क्या पर्पस होता है? तो सबसे पहले कैचेज मेमोरी क्या है ये समझिए। ये आपका सीपीयू होता है और ये आपका रैम होता है। तो सीपीयू और रैम के बीच में एक टेम्पररी मेमोरी होता है जिसको हम लोग कैचेज मेमोरी कहते हैं। तो कैचेज मेमोरी हमारा फास्टेस्ट मेमोरी है सीपीयू और रैम के बीच में। सीपीयू और रैम के बीच में ये मेरा क्या, ठीक है, सीपीयू और रैम के बीच में फास्टेस्ट मेमोरी है कैचेज मेमोरी, और इसका काम होता है कि डेटा को फास्टली रिट्रीवल, यानी कि ये दोनों के बीच में काम तेजी से हो, इसके लिए यहाँ पे ये जिम्मेदार होता है। तो आपसे पूछा भी जाता है कि फास्टेस्ट मेमोरी कौन है, तो कैचेज मेमोरी है, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा यहाँ पे हम बात करते हैं क्या होगा। Store the operating system and software application, जी नहीं, क्यों नहीं, क्योंकि कैचेज मेमोरी मेरा वॉलेटाइल होता है, ऑलरेडी बता चुके हैं, तो पहला काम तो गलत है। प्रोवाइड लॉन्ग टर्म स्टोरेज, ये भी कहना गलत होगा, लॉन्ग टर्म स्टोरेज कर नहीं सकता है, क्यों, क्योंकि कैचेज मेमोरी मेरा अस्थायी मेमोरी है, वॉलेटाइल मेमोरी है। तीसरा क्या है, स्पीड अप डेटा एक्सेस, बिल्कुल ये काम करता है, ठीक है, डेटा एक्सेस को स्पीड अप करवाता है कौन, तो ये मेरा कैचेज मेमोरी। तो राइट आंसर मेरा हो गया कैचेज मेमोरी। तो दो तीन पॉइंट है जो दिमाग में रखिएगा। आ, बिल्कुल कैचेज मेमोरी क्या है, फास्टेस्ट मेमोरी है, किसके बीच में होता है, सीपीयू और रैम के बीच में होता है, ठीक है। और एक चीज, इसको हम लोग बफर मेमोरी भी कहते हैं, ये भी दिमाग में रख लेना, एग्जाम पॉइंट ऑफ से इंपॉर्टेंट। अच्छा दो तीन पॉइंट और मैं बता देता हूं, ठीक है। ये आपका सीपीयू है, सीपीयू के अंदर तीन चीज है, एक एएलयू और एक सीयू और एक मेरा रजिस्टर होता है, ठीक है, ये मेरा रजिस्टर होता है, ठीक है। तो कैचेज मेमोरी सीपीयू के जस्ट नीचे होता है कैचेज मेमोरी, कैचेज मेमोरी के जस्ट नीचे होता है रैम यानी कि मेन मेमोरी, और उसके नीचे होता है हार्ड डिस्क, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं मेमोरी हिरार्की।
हाँ बिल्कुल, इसको हम लोग कहते हैं मेमोरी हिरार्की। तो अगर आप नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो आपकी गति बढ़ेगी और ऊपर से नीचे आइएगा तो आपका जो स्टोरेज क्षमता है वो बढ़ेगा। यानी कि रजिस्टर है वो ज़्यादा फास्ट होगा कंपैरेटिवली कैच का, और कैच ज़्यादा फास्ट होगा रैम के तुलना में, और रैम ज़्यादा फास्ट होगा हार्ड डिस्क के तुलना में। ठीक है, याद रखिएगा, अगर पूछा जाए कि इनमें से सबसे फास्टेस्ट कौन है तो सबसे ऊपर रजिस्टर है वो सबसे फास्ट होगा। अगर वो ऑप्शन में नहीं है तो कैचे सबसे फास्ट होगा, कैचे ऑप्शन में नहीं है तो रैम सबसे फास्टेस्ट होगा, रैम ऑप्शन में नहीं है तो हार्ड डिस्क सबसे फास्टेस्ट होगा। और यही अगर पूछा जाए कि स्टोरेज क्षमता किसकी ज्यादा और कम होती है तो सबसे ज्यादा इसकी होती है टेराबाइट में, ये आपको जीबी में भी मिल जाता है, और कैचेज मेमोरी आपको एमबी में मिलता है, और रजिस्टर जो होता है वो मेरा केबी में होता है। रजिस्टर क्या है? तो रजिस्टर एक मेमोरी यूनिट है जो इस्तेमाल किया जाता है सीपीयू के अंदर। क्या काम करता है? तो टेम्पररी इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है। एकदम लिख लो, रजिस्टर का उपयोग कहां? तो सीपीयू के अंदर में। क्या काम करता है? तो टेम्पररी इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है। क्या सीपीयू किससे डेटा लेता है? रैम से डेटा लेता है। सीपीयू और रैम के बीच में कौन सा मेमोरी है? तो मेरा कैचेज मेमोरी है। तो ये सब पूरा दिमाग में रख लेना, एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए। ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ पे? सर लाइब्रेरी साइंस के भी तैयारी भी, हाँ बेटा उसमें भी काम आ जाएगा। अच्छा आप लोग, आप लोग मुझे एक बार बता दिए कि जिस गति से पढ़ रहा हूं ये गति सही है कि और गति में बढ़ा दूं, ठीक है कि नहीं सर थोड़ा सा और जल्दी जल्दी करवाइए, ऐसा कुछ रिक्वायरमेंट है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which type of memory use to store the BIOS in a computer? BIOS किस तरह की मेमोरी में स्टोर होता है? ऑलरेडी बता चुके हैं कि बायोस जो है वो मेरा रोम में स्टोर होता है। बायोस कहाँ स्टोर होता है? तो रोम में स्टोर होता है, कोई दिक्कत है नहीं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। Which type of memory commonly used for long term storage of data even after the computer is power? यानी कि लंबे समय के लिए अगर डेटा मेरे को स्टोर करके रखना है, यानी कि कंप्यूटर अगर बंद भी हो जाए फिर भी वो मेरा डेटा सुरक्षित रहे, तो इनमें से हम किसका इस्तेमाल करेंगे? तो इनमें से हम इस्तेमाल करेंगे हार्ड डिस्क का। क्यों भाई? क्योंकि हार्ड डिस्क मेरा नॉन वोलेटाइल होता है, हार्ड डिस्क मेरा नॉन वोलेटाइल होता है, याद रखिएगा। हार्ड डिस्क मेरा क्या है? तो नॉन वोलेटाइल है, और यही है जो डेटा को अस्थायी रूप में स्टोर कर सकता है। इसके अलावा रैम है मेरा अस्थायी होता है, तो ये तो होएगा नहीं। कैचेज मेमोरी ये भी नहीं होगा। रोम भी अगर हार्ड डिस्क नहीं होता तो रोम कह सकते थे, लेकिन रोम में कंप्यूटर स्टार्ट करने वाला निर्देश होता है, और लेकिन अगर मुझे डेटा सुरक्षित रखना है, यानी मेरा फोटो है, वीडियो है, सॉफ्टवेयर है, तो उसके लिए हम लोग हार्ड डिस्क में स्टोर करते हैं। तो राइट आंसर मेरा हार्ड डिस्क होता है। लेकिन एक चीज और मैं आपको बता देता हूं, अगर हार्ड डिस्क ऑप्शन में नहीं होता तो आप रोम को टिक करते, क्योंकि वो भी अस्थायी मेमोरी टिक है। लेकिन अगर नहीं होता तब, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आपका हार्ड डिस्क ही है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं, एवरीथिंग सेट सेट। चलिए next question, which type of memory is directly integrated into the CPU chip and is used to store frequently accessed data? इनमें से कौन सा ऐसा मेमोरी है जो डायरेक्टली कनेक्टेड होता है किससे? Integrated into the CPU chip and used to store frequently accessed data. कौन सा हो गया?
जैसे ही आपको ये फ्रिक्वेंटली एक्सेस डेटा मिल जाए, आप किस पे टिक कीजिएगा? आप टिक कीजिएगा कैचेज मेमोरी पे। फ्रिक्वेंटली एक्सेस डेटा मिल जाए तो आपको टिक करना है caches memory is the right answer, ठीक है। चलिए वेरी गुड। आप दो तीन चीज और मैं बताता हूं। रैम क्या होता है बेटा? तो रैम को हम लोग मेन मेमोरी कहते हैं, ठीक है, रैम को हम लोग मेन मेमोरी कहते हैं। सर रैम कितने प्रकार का होता है? रैम दो प्रकार का होता है, एक मेरा स्टैटिक रैम होता है और एक मेरा डायनामिक रैम होता है, ठीक है। स्टैटिक रैम और डायनामिक रैम। स्टैटिक रैम का ही एग्जाम्पल है कैचेज मेमोरी और इसका एग्जाम्पल है D D R one, D D R two, ये सब इसका एग्जाम्पल होता है। दो तीन जानकारी है जो अब एग्जाम के लिए पूछा जा सकता है, वो याद रखिएगा। स्टैटिक रैम है जिसको बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, कहीं कॉपी है तो लिख लो, इसको बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं पड़ती और इसको बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता पड़ती है। दैट इज द वे. समझ में आ गया? तो ये मेरा कैचेज मेमोरी। अच्छा एक पॉइंट और समझ लीजिए सर, ये वर्चुअल मेमोरी क्या होता है? वर्चुअल मेमोरी कहने का मतलब होता है इट इज अ, अब यहां पर मैं डायग्राम बनाता हूं वर्चुअल मेमोरी का, ठीक है। ये आपका रैम है और ये आपका हार्ड डिस्क है, ये आपका रैम है और ये आपका हार्ड डिस्क है, ठीक है। तो हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट है, हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट है जो रैम की तरह काम करेगा, उसे हम लोग कहेंगे वर्चुअल मेमोरी। लिख लो कहीं कॉपी अगर है तो, हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट जो रैम की तरह काम करे उसे हम लोग कहते हैं वर्चुअल मेमोरी। हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट जो रैम की तरह काम करे उसे हम लोग कहते हैं वर्चुअल मेमोरी। और जो हमारा वर्चुअल मेमोरी होता है वो भी मेरा क्या होता है? अस्थायी मेमोरी होता है। क्यों? क्योंकि वो भी एक रैम ही बनता है। तो वर्चुअल मेमोरी क्या है ये भी पता है आपको, रैम क्या है ये भी पता है, रोम क्या है ये भी पता है। चलिए अब आते हैं अगले सवाल में। The process of moving data from RAM to is designated area on the hard disk when the RAM is full is called. Already इस पे हम चर्चा कर चुके हैं। तो बेसिकली ये पूछा गया है इस सवाल में कि अगर रैम, वही जो अभी हम बात कर रहे थे कि ये मेरा रैम है और ये मेरा हार्ड डिस्क है, ठीक है, ये मेरा हार्ड डिस्क है, तो जब रैम फुल हो जा रहा है तो हार्ड डिस्क का कुछ स्पेस है वो यूज कर रहा है, जिसको हम लोग वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है ये पूछा गया। इस प्रोसेस को कहा जाता है स्वैपिंग। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? स्वैपिंग। तो स्वैपिंग क्या है? तो वर्चुअल मेमोरी को यूज करने का तरीका को स्वैपिंग करते हैं। और ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होना। तो मेमोरी से कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए आप तैयार रहिएगा, बोला और पूछा ही जाएगा। हार्डवेयर से आपसे पूछा जाएगा, आप तैयार हैं। इनपुट आउटपुट कौन सा होता है, किसका क्या यूज होता है, ये पूछा जाएगा। दूसरा आपको कंप्यूटर मेमोरी से पूछा जाएगा कि भाई कौन सा वॉलेटाइल है, कौन सा नॉन वॉलेटाइल है, कौन सा फास्ट है, कौन सा स्लोवेस्ट है, कौन सा प्राइमरी मेमोरी होता है, कौन सा सेकेंडरी मेमोरी होता है, यही सब पूछा जाएगा। और ज्यादा दिमाग नहीं खराब करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला सवाल क्या है दोस्तों, which type of memory act as a overflow for the main memory and used when the RAM is full. Already हम इस पे चर्चा कर चुके हैं, तो इसका जवाब आप दे सकते हैं, अभी इसके बारे में हम बता चुके थे, ठीक है।
बिल्कुल, इसे हम लोग क्या कहेंगे, इसे हम लोग वर्चुअल मेमोरी कहते हैं, ठीक है। ज्यादा समय नहीं देंगे, ठीक है। अब थोड़ा सेकेंडरी मेमोरी की परिभाषा है उसको हम चर्चा कर लेते हैं। कंप्यूटर मेमोरी, जैसे मैंने बोला कि प्रकृति दो होती है, एक वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल। वॉलेटाइल यानी कि अस्थाई और नॉन वॉलेटाइल मतलब अस्थाई। उसी प्रकार एक्सेस के आधार पर कंप्यूटर मेमोरी को दो भाग में बांटा गया है। एक मेरा होता है प्राइमरी मेमोरी और एक मेरा होता है सेकेंडरी मेमोरी। एक मेरा प्राइमरी होता है, एक मेरा होता है सेकेंडरी मेमोरी। तो वो मेमोरी लिख लेना कहीं कॉपी है तो, वो मेमोरी जो सीपीयू से डायरेक्टली कम्युनिकेट होता है उसे हम लोग कहते हैं प्राइमरी मेमोरी। जैसे कि मेरा क्या आता है, रैम मेरा प्राइमरी मेमोरी है और रोम मेरा प्राइमरी मेमोरी है, ठीक है। वो मेमोरी जो सीपीयू से इनडायरेक्टली कनेक्ट होता है उसे कहते हैं सेकेंडरी मेमोरी। जैसे कि मेरा हार्ड डिस्क है वो हमारा सेकेंडरी मेमोरी होता है। जैसे कि हमारा सीडी है, जैसे कि हमारा डीवीडी है, जैसे कि हमारा पेन ड्राइव है, ये सब मेरा सेकेंडरी मेमोरी कहा जाता है, ठीक है। तो जो सीपीयू से डायरेक्ट कनेक्ट है वो प्राइमरी मेमोरी, जो इनडायरेक्ट कनेक्ट है वो मेरा सेकेंडरी मेमोरी। बेटा अच्छा ठीक है, हिंदी वाला भी पढ़ लेंगे, ठीक है, हिंदी वाला भी पढ़ लेंगे, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी को हम लोग मेन मेमोरी भी कहते हैं और इसको हम लोग इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं, इसको हम लोग इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं। और सेकेंडरी मेमोरी को हम लोग क्या कहेंगे, तो सेकेंडरी मेमोरी को हम लोग ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहेंगे, इसको ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहेंगे और इसको हम लोग एक्सटर्नल मेमोरी भी कहते हैं, इसको हम लोग एक्सटर्नल मेमोरी भी कहते हैं। और इसका नाम एक बैकअप मेमोरी भी होता है। अगर एग्जाम में यह पूछा जाए कि इनमें से कौन सा ऑक्सिलरी मेमोरी है तो इसी में से एग्जाम्पल होगा, या तो सीडी होगा आंसर आपका। अगर आपसे पूछा जाए इनमें से कौन सा बैकअप मेमोरी, तो यही वाला आंसर होगा, ठीक है। तो बैकअप बोलो, ऑक्सिलरी बोलो, या फिर आप उसको सेकेंडरी बोलो, ये सब एक ही है, नाम बदला जाएगा तो कंफ्यूज मत होना। तो इस क्वेश्चन से आपके दिमाग में दो तीन चीज तो बैठ गया होगा कि प्राइमरी क्या होता है और सेकेंडरी क्या होता है, एक आइडिया तो मैंने आपके दिमाग में बैठा दिया होगा। अब अगर इससे क्वेश्चंस बनेगा तो आप उसको सॉल्व करने के लायक हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो मैंने जैसे ऑलरेडी स्टार्टिंग में बोला है ना कि मेरी जो, आ, ये मेरी इच्छाएं रहेगी कि मैं सिर्फ आंसर नहीं कर रहा हूं, उसके आसपास और क्या क्वेश्चन बन सकता है वो भी मैं आप तक पहुंचा दूं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, अब bad sector on hard drive refer to the hard drive में हम लोग कहते हैं कि ये बैड सेक्टर है, मतलब उसका मतलब क्या होता है, area of the hard disk that is contain the data that can't be deleted या damage area on the disk that can not be reliable store data. तो याद रखिएगा कि डैमेज डेटा को हम लोग कहते हैं बैड सेक्टर। थोड़ा सा हार्ड डिस्क के बारे में चर्चा कर लेते हैं। बेसिकली हार्ड डिस्क दो प्रकार का होता है, एक एसएसडी होता है और एक मेरा एचडीडी होता है, ठीक है। एसएसडी का मतलब हो गया सॉलिड स्टेट ड्राइव, एसडीडी का एसएसडी का मतलब सॉलिड स्टेट ड्राइव हो गया, और एचडीडी का मतलब हो गया हार्ड डिस्क ड्राइव, इसका मतलब हो गया हार्ड डिस्क ड्राइव, ठीक है, इसका मतलब हो गया हार्ड डिस्क ड्राइव।
एसएसडी है वो आपका सबसे फास्ट होता है और एचडीडी मेरा फास्ट नहीं होता है, ठीक है। एचडीडी कैसा होता है, तो एचडीडी को आप देखिएगा ऐसे होता है, यानी कि एचडीडी में जो डेटा होता है वो आपका ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में होता है। याद रखिएगा कि एचडीडी में जो डेटा होता है वो मेरा ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है, तो ट्रैक और सेक्टर को। एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि किसमें डेटा ट्रैक सेक्टर के फॉर्म में होता है, हार्ड डिस्क में है ट्रैक और सेक्टर के। सर ट्रैक क्या होता है, जो रिंग शेप है, इसको रिंग जो शेप है उसको ट्रैक कहा जाता है, और ट्रैक का भी जो सब डिवीजन है उसको सेक्टर कहा जाता है। और इसमें डेटा कहीं भी होगा उसको रीड राइट करने के लिए एक पिन का इस्तेमाल किया जाता है, उसको हम लोग हेड कहते हैं। तो दो तीन चीजें जो याद रखिएगा, हेड क्या, ठीक है, ठीक है, दो तीन चीजें याद रखिएगा यहाँ पे। पहला क्या कि सर हेड क्या होता है, which perform read write data is known as a head. दूसरा आपसे यह पूछा जाएगा कि रिंग शेप को क्या कहते हैं, तो उसको ट्रैक कहते हैं। उसका सब डिवीजन को क्या कहते हैं, उसको सेक्टर कहते हैं। हम लोग हमेशा ये कहते हैं ना कि हार्ड डिस्क को हम फॉर्मेट कर दो, फॉर्मेट कर दो, तो हार्ड डिस्क को फॉर्मेट करने का मतलब होता है उसको ट्रैक और सेक्टर में डिवाइड करना। तो this is all about the track और सेक्टर। क्लियर है, कोई कंफ्यूजन नहीं, एवरीथिंग इज गोइंग वेल। तो ट्रैक सेक्टर समझ में आ गया, हेड क्या है ये समझ में आ गया, तो एग्जाम में कभी इसी के इर्द गिर्द पूछा जाएगा। Thank you, thank you Vicky, VK Gujar ji, thank you, thank you, very good, thank you. ठीक है, थोड़ा शेयर करो यार, अधिक से अधिक बच्चे जुड़े तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मेरा भी मनोबल तब बढ़ा रहता है तो जब बच्चे यहाँ पे ज़्यादा रहते हैं, मेरा प्रोत्साहन आप ही से है। ठीक, चलिए अगले पॉइंट पे आता है। अगला सवाल क्या है दोस्तों वो देखते हैं। यहाँ पे अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है, ठीक है, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है, वो क्या पूछा जा रहा है वो हम यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर क्या है दोस्तों वो देखते हैं। नेक्स्ट, चलिए, Uh, which technology used to increase the storage capacity of hard disk by stacking multiple platter with the single unit? यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा टेक्नोलॉजी है जो क्या कर सकता है, हार्ड डिस्क की कैपेसिटी है वो बढ़ा सकता है। तो ये याद रखने का इंफॉर्मेशन, में ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, इसमें याद रखना। Answer will be the RAID. RAID क्या होता है, एक तरह का हार्ड डिस्क होता है जिसमें मल्टीपल प्लेटर ऑफ डिस्क होता है, ठीक है, मल्टीपल प्लेटर ऑफ डिस्क होता है। जिस जगह पे आ, जिस जगह पे कैपेसिटी ज़्यादा, जिस जगह पे डेटा बैकअप किया ज़्यादा आवश्यकता होती है या फिर हमें कैपेसिटी ज़्यादा स्टोर करना है, तो उस जगह पे हम प्रीफर क्या करते हैं, तो हम रेड को प्रीफर करते हैं। आपके एग्जाम में अगर पूछा भी जाएगा तो इसका फुल फॉर्म पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा redundant array of independent disk is the right answer. अच्छा, दो तीन इंफॉर्मेशन और दिमाग में रख लेना, ठीक है। जैसे सर फ्लैश मेमोरी किसे कहते हैं, तो हमारा पेन ड्राइव वगैरह जो है ना, पेन ड्राइव वगैरह जो है वो मेरा फ्लैश मेमोरी होता है, ठीक है। पेन ड्राइव हो गया, एसडी कार्ड हो गया, इसको हम लोग फ्लैश मेमोरी कहते हैं। एक चीज और दिमाग में रखना सर, फ्लैश मेमोरी कौन सा रोम आता है, तो एक होता है डबल ई पी रोम। कभी-कभी एग्जाम में यह भी बनता है कि फ्लैश मेमोरी है वो किस तरह के रोम, आ?
तो फ्लैश मेमोरी है वो किस तरह का रोम का एग्जांपल है? तो याद रखिएगा फ्लैश मेमोरी है वो मेरा डबल ईपी रोम का example, electrically erasable programmable read only memory का example, electrically erasable programmable read only memory का एग्जांपल है, दैट इज द वे, ठीक है। तो वो मेरा हो गया उसके बारे में, ठीक है। कोई कंफ्यूजन नहीं, कोई दिक्कत नहीं किसी को, कोई कंफ्यूजन नहीं यहां तक। चलिए तो अब हम बात करते हैं अगले सेगमेंट में। अगला क्या है दोस्तों वो अगर हम देखते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में यहाँ पे, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए और कुछ जानकारी रह गया? हाँ एक जानकारी और रह गया बेटा, रोम के बारे में थोड़ा सा मैं बताता हूँ। रोम बेसिकली ना चार प्रकार का होता है। एक मेरा होता है एम रोम, जिसको हम लोग कहते हैं मास्टर रोम, यानी एक ऐसा रोम जिसमें data at a time manufacturing डाली जाती है और उसको हम लोग बदल नहीं सकते, वो मेरा एम रोम होगा। डेटा कांट बी मॉडिफाई, वो मेरा एम रोम होगा। उसके बाद मेरा होता है पी रोम। पी रोम का मतलब होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। एक ऐसा रोम जो वन टाइम प्रोग्रामेबल है, कांट बी चेंज है, वो मेरा पी रोम होता है। उसके बाद मेरा है ईपी रोम, ठीक है। ईपी रोम क्या होता है? Erasable programmable read only memory. Erasable programmable read only memory, उसे हम लोग कहते हैं ईपी रोम। एक ऐसा रोम जिसके डेटा को इरेज कर सकते हैं by the using of UV ray. UV ray का इस्तेमाल करके इसके डेटा को इरेज कर सकते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं ईपी रोम। और याद रखिएगा इस वजह से ईपी रोम का एक नाम पड़ जाता है, यूवी पी रोम भी इसको कहते हैं। क्यों? क्योंकि इस, इसको इरेज करने के लिए यूवी रे का इस्तेमाल किया जाता है। दो चीज हो गया। तीसरा पॉइंट आते हैं। तीसरा पॉइंट पे एक बात और समझ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दो मेरे भाई, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जल्दी से कर दो, ठीक है। चलिए दूसरे पॉइंट पे अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे आ, एक चीज और क्या रह गया, हाँ एक चौथा रोम जो होता है वो मेरा डबल ईपी रोम है। तो electrically erasable programmable read only memory, ये रोम का ही एक टाइप है। तो आपको सबका टाइप और सबकी विशेषता है वो दिमाग में रखना पड़ेगा। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, which of the following is the primary characteristics of hard disk drive. HDD का प्राइमरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है, यानी बेसिक नॉन वोलेटाइल मेमोरी। हाँ सर नॉन वोलेटाइल तो होता है, स्लोअर है नहीं है, स्लोअर एक्सेस देन रैम, यार ये भी तो कहना सही है ना, यानी अगर मैं बात करता हूं ना यहाँ पे एक सेकंड के लिए, तो ये मेरा नॉन वोलेटाइल है, हाँ ये भी सही है। Slower access speed than RAM, ये भी कहना सही है। तीसरा क्या है, ये गलत है, ये भी गलत है। तो दो लाइन सही है, दो लाइन यहां पे सही है, लेकिन क्या पूछा है प्राइमरी कैरेक्टरिस्टिक, यानी दोनों में मुख्य क्या होगा, आ, दोनों में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, दोनों में सबसे इंपॉर्टेंट है कि वो मेरा नॉन वोलेटाइल है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये मेरा नॉन, तो इसलिए आंसर मेरा ए होगा। वैसे दोनों उसकी खासियत है, लेकिन अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन मेरा, चलिए थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, the data on a optical disc store in the form. Optical disc में जो डेटा है वो किस फॉर्म में स्टोर होता है, ऑप्टिकल डिस्क में जो डेटा है वो किस फॉर्म में स्टोर होता है। तो प्यारे बच्चों अभी जैसे मैंने बताया था कि मैग्नेटिक डिस्क में जो डेटा होता है, यानी मैग्नेटिक डिस्क यानी हार्ड डिस्क वगैरह, उसमें डेटा जो होता है वो ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में स्टोर होता है। लेकिन वही अगर मैं बात करता हूं ऑप्टिकल डिस्क के बारे में, तो ऑप्टिकल डिस्क में जो डेटा होता है यानी कि सीडी वगैरह में, उसमें डेटा पिट और लैंड के फॉर्म में होता है। याद रखिएगा, आपका मैग्नेटिक डिस्क में ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में होता है, लेकिन ऑप्टिकल डिस्क में मेरा पिट और लैंड के फॉर्म में होता है। दैट इज द वे. तो दो तीन चीज हो गया जो क्लियर हो गया आपको यहाँ पे समझ में आ गया, ठीक है। थोड़ा सा समय भी देखना, नौ बज चुका है ना। चलिए अगला सवाल क्या, ऑप्टिकल डिस्क ये हो गया, और क्या बता दूं यहाँ पे, और कुछ तो नहीं रहा। ऑप्टिकल डिस्क में आता है क्या वो देख लो। ऑप्टिकल डिस्क में मेरा सीडी आता है, डीवीडी आता है, ठीक है, सीडी है, डीवीडी है, बीआरडी है, ब्लू रे डिस्क होता है, एचवीडी है, होलोग्राफिकल वर्सेटाइल डिस्क होता है। ये सब मेरा ऑप्टिकल डिस्क की कैटेगरी में आता है। तो सीडी का मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क, डीवीडी का मतलब डिजिटल वीडियो या वर्सेटाइल डिस्क, बीआरडी का मतलब ब्लू रे डिस्क और एचवीडी का मतलब होलोग्राफिकल वर्सेटाइल डिस्क। तो ये सबका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा और सबकी कैपेसिटी भी। सीडी की कैपेसिटी लगभग 700 एमबी के आसपास होता है और डीवीडी की कैपेसिटी 4.7 से लेकर 17 जीबी के आसपास होता है और अब बीआरडी का कैपेसिटी है वो मेरा 50 से 100 जीबी के आसपास का होता है और एचवीडी का जो कैपेसिटी है वो मेरा 6 टेराबाइट के आसपास होता है। तो सबका फुल फॉर्म और कैपेसिटी ये दिमाग में रखना। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आए, which type of ROM retain its data even the power is turn off and can not be modify. तो कौन सा रोम है जिस जो कांट भी मॉडिफाई हो सकता है? तो मेरा पी रोम है वो भी कांट भी मॉडिफाई होगा और एम रोम है ये भी मेरा कांट भी मॉडिफाई होगा। तो राइट आंसर ये मेरा दोनों हो सकता है, ठीक है, लेकिन ऐसा दोनों दिया नहीं रहेगा एग्जाम में, आपको एक ही दिया रहेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा दोनों है जिसके डेटा को मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये ये मेरा वन टाइम प्रोग्रामेबल है और ये मेरा मैन्युफैक्चरिंग के टाइम ही डेटा डाल दिया जाता है। तो दोनों का आंसर आपको समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। रोम का टाइप तो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन ही कर दिया है। चलिए अब ये कंप्यूटर मेमोरी हो गया, कंप्यूटर हार्डवेयर हो गया, ठीक है। हार्डवेयर से जिस जहां तक मैंने जा, जाना था आप वहां पे चले गए, मेमोरी मैंने पूरा बता दिया। अब हम आ रहे हैं किस पे, तो कंप्यूटर के हिस्ट्री जनरेशन पे थोड़ा सा टच करेंगे, ज्यादा इसमें जाएंगे नहीं। चलिए पूछा यह गया है कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है। तो याद रखिएगा हमारा इनियक है वो मेरा फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है, ठीक है। कंप्यूटर जनरेशन पांच जनरेशन में बांटा गया, आपके एग्जाम में यही पूछा जा सकता है कि कितना है, तो एक दो तीन चार और पांच जनरेशन है। फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जा रहा था, वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जा रहा था। सेकेंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया जा रहा था, ठीक है। और भी बहुत सारा जानकारी है, चूंकि समय की कमी है इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं जा रहे हैं, बस मुख्य मुख्य चीज़ें चर्चा कर रहे हैं। और थर्ड में मेरा आईसी का इस्तेमाल होता है, फोर्थ में मेरा माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल होता है, ठीक है, और फिफ्थ में मेरा यू एल एस आई या वी एल एस आई का इस्तेमाल होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब किस जनरेशन में कौन सा कंप्यूटर है ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये भी कभी-कभी पूछा जाता है। चलिए ठीक है, चलिए, तो ये पॉइंट समझ में आ गया, क्या हो गया, तो इनियक हो गया, और तो कुछ यहाँ पे नहीं है, और कुछ यहाँ पे नहीं है। चलिए, तो फर्स्ट जनरेशन का ये है। अब अगले क्वेश्चन में which of the primary technology used in first generation, first generation में इनमें से कौन सा प्राइमरी टेक्नोलॉजी है, ठीक है। आ, मैं पीजीटी कंप्यूटर साइंस का टीचर हूँ, ठीक है। चलिए चलिए, तो ये वाला पार्ट यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, नेक्स्ट पॉइंट पे हम आते हैं। तो अगला क्या है दोस्तों, अगर यहाँ पे देख पा रहे हैं, which was the primary technology used in first generation, first generation में कौन सा टेक्नोलॉजी इस्तेमाल किया जाता है, तो वैक्यूम ट्यूब है, ये मेरा फर्स्ट जनरेशन में इस्तेमाल किया जा रहा था। ट्रांजिस्टर मेरा सेकेंड में, और आईसी मेरा थर्ड में, और माइक्रो प्रोसेसर मेरा फोर्थ में, ठीक है, ये मेरा फोर्थ में, ठीक है, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर फर्स्ट जनरेशन, ये तो क्वेश्चन हो गया। What is the primary function of window task bar, बेटा आप ये याद रखिएगा, आ, आप ये याद रखिएगा पहले कि नीचे जो आपको दिखता है, नीचे जो आपको दिखता है, आपको मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूं थोड़ा सा। ये आप मेरा पीपीटी है, ये नीचे आपको दिख रहा है ये वाला, ये वाला लाइन जिसमें मेरा नोट लिखा हुआ है, मोजिला है, टेलीग्राम है, पीपीटी है, तो इसे ही कहा जाता है टास्क बार। इसे क्या कहा जाता है, इसे हम लोग कहते हैं टास्क बार, ठीक है। तो सवाल यही पूछा गया है कि टास्क बार का क्या मतलब होता है, नीचे जो दिखा है ना वो टास्क बार है, तो टास्क बार का क्या पर्पस है ये आपसे पूछा गया। तो टास्क बार का पर्पस क्या है, चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे। To display the time and date, जी नहीं, सिर्फ टाइम डेट नहीं दिखाता है। अगला क्या पूछा है, to manage open window and launch application, या to provide quick access to the system setting. तो बेसिकली ये क्या करता है, to manage open window and launch application, जो भी विंडो ओपन है उसको मैनेज करने का काम करता है। और एक बात बहुत क्रूशियल चीज है जो आपको समझना चाहिए, नहीं गलत है, अरे यार टास्क बार का मतलब क्या होता है, टास्क का मतलब होता है काम। तो जो भी आप काम कर रहे हैं, जो भी विंडो आप पे काम कर रहे हैं, अगर मिनिमाइज करके रखे हैं तो कहां दिखेगा, नीचे टास्क बार में दिखेगा। तो टास्क बार का मतलब है टास्क, ठीक है। तो ये हो गया इसके बारे में। चलिए, तो पहला आंसर समझ में आ गया क्या ये हमारा होता है। और जिसपे डेट एंड टाइम दिखता है ना उसको कहा जाता है सिस्टम ट्रे कहा जाता है। जो बगल में जिसमें आपको टाइम दिखता है ना उसको सिस्टम ट्रे कहा जाता है। जो बगल में टाइम दिखता है उसको सिस्टम ट्रे कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विच यू, अब आ गया हिस्ट्री हो गया, हार्ड हिस्ट्री हो गया आपका, हार्ड कंप्यूटर मेमोरी हो गया, हार्डवेयर हो गया। अब आ गए हैं सॉफ्टवेयर पे, यानी विंडोज वगैरह पे। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, which utility use to uninstall software program. Software को अगर अनइंस्टॉल करना है तो किसका इस्तेमाल करेंगे, तो हम लोग कंट्रोल पैनल में जाके ऐड एंड रिमूव प्रोग्राम का इस्तेमाल यूज करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, थोड़ा सा मैं यहां आपको यहां हिंट कर दूंगा कि विंडोज का जो है यू, यू जो टूल्स होता है उसके बारे में, ठीक है।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल मैं क्लास लेता हूं। मेरा नाम विवेक पांडे है, मेरा नाम विवेक पांडे है, ठीक है। चलिए तो प्यारे बच्चों यहां पे अगर मैं बात करता हूं तो आपके विंडो ऑफ सॉफ्टवेयर में आप कंट्रोल पैनल में जाते हैं और फिर वहां पे ऐड रिमूव प्रोग्राम करते हैं। अगर ये ऐड रिमूव ऑप्शन नहीं दिया रहता तो आंसर मेरा कंट्रोल पैनल होता। तो राइट आंसर यहां पे क्या हो गया मेरा, add and remove program is the right answer, add and remove program is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which component of window is responsible managing software and hardware resource. Software और हार्डवेयर रिसोर्स को मैनेज करने का काम कौन करेगा, तो वो मेरा कंट्रोल पैनल करेगा, ठीक है, वो मेरा कंट्रोल पैनल करेगा, ठीक है। याद अब सबके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। सर फाइल एक्सप्लोरर क्या होता है? फाइल एक्सप्लोरर होता है जितने भी आपके विंडोज खुले रहते हैं वो सब एक जगह जाकर स्टोर होता है, that is called file explorer, या इसको विंडो एक्सप्लोरर भी कहते हैं। यानी कि जितना भी फोल्डर है सबको मैनेज करने का काम कौन करेगा, वो फाइल एक्सप्लोरर या विंडो एक्सप्लोरर करेगा। कंट्रोल पैनल क्या करता है, कोई भी हार्डवेयर सॉफ्टवेयर ऐड रिमूव करना या मैनेज करना है, कंट्रोल पैनल का काम। सर विंडो रजिस्ट्री क्या होता है, जितना भी आपके कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है सबका एक डेटाबेस बनता है, उस डेटाबेस को हैंडल कौन करता है, तो वो रजिस्ट्री करता है। कर्नल क्या होता है, तो कर्नल आपके कंप्यूटर का कोर पार्ट होता है, यानी core of the operating system is known as a kernel. Core of the operating system is known as a kernel, ठीक है, याद रखिएगा, core of the operating system is known as a kernel, ठीक है, तो core of the operating system is known as a kernel, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आ, हाँ, एक पॉइंट और यहां पे और चर्चा करूंगा मैं, एक पॉइंट और चर्चा मैं कर दूंगा। नाम बता दीजिए ना सर, आप आईसीटी, मेरा नाम विवेक पांडे है। हाँ, आई किसी भी एग्जाम में आईसीटी आ रहा है, ये वीडियो कारगर होगी आपके लिए, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूं अगले पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों, अगर उस पर हम देख पा रहे हैं, ठीक है, और नेक्स्ट पॉइंट पे अगर मैं देख पा रहा हूं अगला क्या है वो अगर हम देख पा रहे हैं, तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा, ठीक है। तो चलिए आप अगला क्या है, which key combination use to open the task manager. Task manager को ओपन करने का शॉर्टकट की क्या होता है, तो बेसिकली है control shift plus E S C, इसका शॉर्टकट की होता है। मेरे प्यारे बच्चों शॉर्टकट की का कोई लिमिटेशन नहीं है, ठीक है, लेकिन मैं आपको एरिया बता देता हूं कि कहां कहां से शॉर्टकट की पूछा जाएगा। आपका एम एस वर्ड से पूछा जाएगा, आपका एम एस एक्सेल से पूछा जाएगा, आपका पावर पॉइंट से पूछा जाएगा, आपके विंडोज से शॉर्टकट की पूछे जाएंगे, और ज्यादा से ज्यादा आपके ब्राउजर से शॉर्टकट की पूछे जाएंगे। तो ये चार एरिया है जिससे शॉर्टकट की बनता है, लिख लो कहीं कॉपी में। आ, अगर समय होता तो मैं आपको, मैं चाहूंगा कि एक शॉर्टकट की का पीडीएफ मैं आपको यहाँ पे पिंग कर दूं ताकि आप उसको याद कर लें। तो ये मेरी कोशिश होगी कि इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की का पीडीएफ मैं आपको इसी क्लास के नीचे आपको दे दूं। तो इसके लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना पड़ेगा। सबसे पहले एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, आपको मिल जाएगा उसी में शॉर्टकट की हो या ये वाला पूरा पीडीएफ हो, ये सब आपको वहां पे मिल रहा होगा, ठीक है। तो ये काम कर लेना। शॉर्टकट की का मैंने एरिया बता दिया कहां कहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, उस पर थोड़ा सा काम कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
Which type of operating system allow the user to modify its source code and redistribute it freely? इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम या सॉफ्टवेयर भी बोल सकते हैं, इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो आपको फ्री में मिलता है और उसके सोर्स कोड को मॉडिफाई कर सकते हैं? मेरे प्यारे बच्चों, उससे हम लोग कहते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। लिख लो कहीं कॉपी अगर है तो साथ में कि ओपन सोर्स क्या होता है। वो सॉफ्टवेयर जो फ्री में मिलता है और सोर्स कोड को आप मॉडिफाई कर सकते हैं, वो ओपन सोर्स होता है। इसका जस्ट उल्टा होता है प्रोप्राइटर सॉफ्टवेयर, या इसको क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। वो सॉफ्टवेयर जो आपको फ्री में नहीं मिलता है, जो पेड होता है, वो हमारा प्रोप्राइटर सॉफ्टवेयर होता है। और एक मेरा होता है, एक होता है शेयरवेयर सॉफ्टवेयर। वो सॉफ्टवेयर जो आपको ट्रायल वर्जन में मिलता है उसको हम लोग शेयरवेयर सॉफ्टवेयर कहते हैं। तो ये पूरा मैंने बता दिया, कॉपी में राइट डाउन कर लेना, ठीक है। तो इसका क्या हो गया, फ्री, फ्री डिस्ट्रीब्यूटेड, तो वो मेरा हो गया ओपन सोर्स, ठीक है। फ्री अगर पूछा जाए ना तो तीन नाम आता है, एक मेरा ओपन सोर्स है वो भी फ्री है, एक फ्रीवेयर होता है वो भी फ्री है, और एक मेरा पब्लिक डोमेन होता है वो भी फ्री है। तीनों में अंतर क्या है? तो ओपन सोर्स होता है वो फ्री में मिलता है और सोर्स कोड को मॉडिफाई कर सकते हैं। आपका जो फ्रीवेयर होता है वो आपका फ्री में मिलता है, लेकिन open source sorry source code को मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। पब्लिक डोमेन क्या होता है? एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसका कोई मालिकाना नहीं होता है, कोई ऑनरशिप नहीं होता है, उसको हम लोग पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर कहते हैं। दैट इज द वे, ठीक है। तो ये आपका समझ में आ गया। नेक्स्ट पार्ट पे, Uh, which type of operating system allow multiple user to access the computer simultaneously by dividing its resource? यानी कि एक सिस्टम को एक समय में एक से अधिक, ठीक है, हो जाएगा, हो जाएगा बेटा, हो जाएगा। अगला सवाल ये पूछा गया, इनमें से आपसे ये सवाल क्या है बेटा, which type of operating system allow multiple user to access the computer simultaneously dividing its resource. तो उससे हम लोग कहते हैं multi user. Multi user operating system क्या होता है कि मोर देन वन यूजर एक साथ काम करे उसे मल्टी यूजर कहते हैं। एक नाम और याद रखना, एक हम लोग कहते हैं मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग का मतलब क्या होता है? More than one task perform at a time is known as a multitasking. More than one task perform at a time in a system is known as a multitasking. जैसे कि हमारा एंड्रॉइड है वो मल्टीटास्किंग है, आपका विंडोज है वो भी आपका मल्टीटास्किंग है। तो मल्टीटास्किंग के बारे में भी आप समझिए क्या होता है मल्टी यूजर मल्टीटास्किंग, तो दोनों के बारे में पूछा जा सकता है, बाकी नाम से क्लियर है। <laughs> हाँ, एक और है सर, एम्बेडेड क्या होता है? वो ऑपरेटिंग सिस्टम जो इनबिल्ट होता है आपके कंप्यूटर में उसको एम्बेडेड कहते हैं। जैसे कि हमारा एंड्रॉइड जो है ना, जो हमारा एंड्रॉइड है वो मेरा एम्बेडेड होता है, एंड्रॉइड जो है वो मेरा एम्बेडेड होता है, ठीक है। Next question, what is the primary function of operating system? तो याद रखिएगा सबसे पहले कि ऑपरेटिंग सिस्टम होता है क्या। Operating system is act as a interface between user and hardware. Operating system है यूजर और हार्डवेयर के बीच में मीडिएटर का काम करता है। पहला काम तो ये हो गया। दूसरा काम क्या होता है, ये आपके कंप्यूटर का मैनेजर है। ओवरऑल मैनेजमेंट का जो काम है वो मेरा कौन करता है, तो वो मेरा आ, यही ऑपरेटिंग सिस्टम ही करता है। तो ये मैनेजर भी हो गया और ओवरऑल मैनेजमेंट का भी काम हो गया। चलिए अब मैं बात करता हूं दूसरे point, what is the primary function of operating system? To display image on text on the screen. जी नहीं, To connect the computer on the internet, जी नहीं, तो option number C is the right, to manage hardware and software resource and provide an interface to the user interaction. तो बेसिकली सब कुछ इंटरफेस को मैनेज करना, मीडिएटर का काम करना, ये मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम कहता है। आप बस इतना समझ लो ना कि आप ऐसा करो कि आप अड्डा 24/7 का एप्लीकेशन अभी डाउनलोड कर लो। अड्डा 24/7 का एप्लीकेशन क्या बोलता है कि भाई मुझे एक जीबी रैम चाहिए, मुझे इतना जीबी इंटरनल रैम चाहिए एंड ऑल that, सब कुछ आपको बता रहा है। अब है कि मेरे कंप्यूटर में ऑलरेडी है रैम है, मेरे कंप्यूटर में सीपीयू है, तो उस रिक्वायरमेंट को मीटअप कौन करवाता है? तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम है जो बोलता है कि भाई आओ, तुमको जो जरूरत है मैं प्रोवाइड करूंगा। वहां पे अड्डा का भी ऐप है, आपके मोबाइल में व्हाट्सएप भी है, फेसबुक है, सबकी अलग-अलग रिक्वायरमेंट है। मुझे इतना सीपीयू चाहिए, मुझे इतना रैम चाहिए, मुझे इतना हार्ड डिस्क चाहिए। तो ये सब मैनेजमेंट का काम कौन करेगा? तो बेसिकली वहां अड्डा 24, वहां पे ऑपरेटिंग सिस्टम ही है जो ये मैनेजमेंट का काम कर रहा होता है। That is called the use. ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा है जो ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जांपल नहीं है? तो मेरे प्यारे बच्चों, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है, मैक ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, एमएस ऑफिस है, ये मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ठीक है, ये मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ठीक है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। मेरे प्यारे बच्चों, दो तीन चीज है जो आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, वो याद रखिएगा। पहला चीज क्या कि सर ये सॉफ्टवेयर कितने प्रकार का होता है? सॉफ्टवेयर बेसिकली दो प्रकार का होता है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है? वो कंप्यूटर, वो सॉफ्टवेयर जो आपको कंप्यूटर को चलाने में मदद करता है, वो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। जैसे operating system, linker, loader, compiler, interpreter, assembler, ये सब मेरा सिस्टम सॉफ्टवेयर है। सर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है? वो सॉफ्टवेयर जो यूजर एंड के लिए बनाया गया, लाइन में है कहीं लिख लो अगर कॉपी है साथ में तो, वो सॉफ्टवेयर जो यूजर एंड के लिए बनाया गया उसे कहा जाता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। जैसे हमारा आ, उसको क्या नाम है, मैं भूल गया, हाँ, जैसे कि हमारा व्हाट्सएप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर चैट करने के लिए, हमारा अड्डा 24/7 का एप्लीकेशन, वो मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो गया। वो तमाम सॉफ्टवेयर जो आप अपने निजी और प्रोफेशनल कामों के लिए इस्तेमाल में लाते हैं, वो मेरा पर्सनल, वो मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होगा। और ये भी याद रखिएगा, आ, आ, ये भी पॉइंट यहां दिमाग में रखिएगा कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में अलग-अलग कैटेगरी है। जैसे एमएस वर्ड है वो मेरा डॉक्यूमेंटेशन सॉफ्टवेयर कहा जाता है, एक्सेल को स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर कहा जाता है, और गूगल क्रोम को ब्राउजर कहा जाता है, हमारा व्हाट्सएप को चैटिंग सॉफ्टवेयर कहा जाता है। तो एग्जाम में ना ये कौन सा सॉफ्टवेयर किस कैटेगरी में आता है ये भी एग्जाम में बनेगा, तो थोड़ा सा इसके लिए भी दिमाग खोल के रखिएगा। ठीक है, चलिए, और वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट से तो क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, how can you change the line spacing? Line spacing कैसे चेंज करते हैं, ये आपका शॉर्टकट एक मतलब प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, एमएस ऑफिस से लिया ये गया सवाल है। ठीक है, एमएस ऑफिस से लिया गया सवाल है।
दो तीन पॉइंट मैं आपको बता देता हूं। एमएस ऑफिस में वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट से क्वेश्चन बनेगा, क्योंकि आपका ऐसा एग्जाम है उसमें बनेगा। और जो क्वेश्चन बनेगा वो पांच एरिया से बनता है। एक आपका बनता है menu based question. MS Word में मेन्यू होता है ना ऊपर में, home tab, insert tab, review, view, तो किस मेन्यू का क्या यूज है ये एग्जाम में बनता है क्वेश्चन पहला। दूसरा बनता है प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जैसे ये वाला क्वेश्चन, ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन। और तीसरा क्वेश्चन बनता है वो बनता है टर्म बेस्ड क्वेश्चन, जैसे हाइपरलिंक क्या होता है, हेडर फुटर क्या होता है। और चौथा क्वेश्चन बनता है वो बनता है शॉर्टकट की। तो ये पूरा याद रखिएगा एग्जाम में। मेन्यू तो जरूर याद रखना किस मेन्यू में क्या है। अभी आपके पास जितना दिन समय है कि होम के अंदर कौन सा ऑप्शन है, इंसर्ट के अंदर क्या है, इस सारा मेन्यू याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। चलिए, तो बेसिकली याद रखिएगा आंसर इसका हो जाएगा option number B is the right answer, option number B, B होगा, ठीक है, कंट्रोल टू से नहीं होता। Next question, which feature Microsoft Word allow to add decorative line. अगर डेकोरेटिव लाइन अगर हम लोग ऐसे ऐड उड करना पड़ता, मतलब ये डिजाइन टाइप का, तो हम लोग क्या कहते हैं, word art, smart art, page border या ड्रॉप कैप, उसे हम लोग पेज बॉर्डर कहते हैं। यानी कि ये मेरा पेज है, ये मेरा पेज है और ऐसे करके लाइनिंग हम लोग देते हैं, तो इसको हम लोग पेज बॉर्डर कहते हैं। This is called the page border, ठीक है। और ये वाला एरिया जहां पे आप लोग लिखते नहीं उसे मार्जिन कहते हैं, ठीक है। ये एरिया मार्जिन कहा गया, इसको बॉर्डर कहा गया, ठीक है। और क्या है यहाँ पे सर, ड्रॉप कैप क्या होता है? आप न्यूज़पेपर में हमेशा देखना, ऐसा स्टार्टिंग में एक लेटर है बहुत कैपिटल में लिखा होता है, ऐसे न्यूज में द प्राइम मिनिस्टर, तो ये टी बहुत बड़ा होगा, तो इसे हम लोग कहते हैं क्या, इसे ही हम लोग कहते हैं ड्रॉप कैप। तो large capital letter at the beginning of the document, वो मेरा ड्रॉप कैप, वो मेरा क्या हो गया, वो मेरा पेज बॉर्डर हो गया, ठीक है। क्लियर है, सबको समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं, एवरीथिंग सेट। थोड़ा सा सेशन को शेयर कर दीजिए, थोड़ा सा लोगों तक पहुंचा दीजिए, अच्छे अच्छे बच्चों तक चला जाए, तो आई होप मेरे लिए ये सेशन सही रहे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में। अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following is not a type of alignment option in MS Word. Alignment option कौन नहीं है, तो याद रखिएगा एमएस वर्ड में चार अलाइनमेंट होता है, लेफ्ट, राइट, सेंटर और जस्टिफाई, ये चार ही अलाइनमेंट होता है। कौन सा नहीं होगा, तो लेफ्ट होगा, राइट होगा, सेंटर होगा, मॉडिफाई नहीं होगा। अलाइनमेंट कहने का मतलब होता है लिखने का जो साइड होता है उसे हम लोग कहते हैं। अगर आप यूज कर रहे हैं ना एमएस वर्ड, तो आपको रटने की जरूरत नहीं है मेन्यू में क्या है, एक दो बार देखोगे दिमाग में बैठ जाएगा। तो मैंने बताया कि किस एरिया से क्वेश्चन आता है, अभी मैंने उस जोन में मैं नहीं गया हूं कि कैसे याद रखना है, क्योंकि हमारे पास अभी समय की कमी है, ठीक है। अगर समय होता तो मैं अभी तार तार खोल देता अभी आपका, ठीक है। चलिए, अलाइनमेंट लिखने का तरीका, अगर लेफ्ट साइड से लिख रहे हैं तो लेफ्ट अलाइनमेंट, राइट साइड से लिख रहे हैं राइट अलाइनमेंट, सेंटर से लिख रहे हैं सेंटर अलाइनमेंट, दोनों लेफ्ट राइट बोथ लिख रहे हैं तो वो मेरा जस्टिफाई अलाइनमेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब which of the following not a type of alignment, ये हो चुका है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, which of the purpose of page layout. Page layout का पर्पस क्या होता है एमएस वर्ड में? पेज लेआउट का पर्पस क्या होता है, to adjust the margin and page orientation, to insert header and footer, to add page number and page content, या टू चेंज द फॉन्ट। तो basically option number A is the right.
To adjust the margin and page orientation. याद रखिएगा कि आपका पेज लेआउट में अगर आप काम कर रहे हैं तो बेसिकली वहां पे क्या बताता है कि आप पेज को सही से डिजाइन कर रहे होते हैं। सबसे पहले मार्जिन, मार्जिन ऑलरेडी बता चुके हैं क्या होता है। ओरिएंटेशन क्या होता है। अगर मान लीजिए कि ये मेरा डायरी है, मान लेते हैं ये मेरा डायरी है, तो इस डायरी को हम क्या कर सकते हैं, या तो डायरी को ऐसे रख सकते हैं, तो या तो फिर हम डायरी को ऐसे रख सकते हैं, यानी कि या तो हम पोर्ट्रेट रख सकते हैं या तो हॉरिजॉन्टल रख सकते हैं। तो वही हमारा होता है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन <coughs> तो दो प्रकार का है, एक मेरा पोर्ट्रेट होता है, एक मेरा पोर्ट्रेट होता है और एक मेरा होता है लैंडस्केप, एक मेरा होता है लैंडस्केप। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। डिफॉल्ट क्या होता है, तो डिफॉल्ट मेरा पोर्ट्रेट होता है, ये भी एग्जाम में पूछा जाएगा। तो डिफॉल्ट मेरा पोर्ट्रेट होता है, ये दिमाग में पूछा जाएगा। तो पेज आप ऐसे देख रहे हो तो पोर्ट्रेट हो गया, पेज को ऐसे देख रहे हो तो मेरा लैंडस्केप हो गया, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, Which feature in Microsoft Word allow to find and replace a specific text in MS Word? किसी भी टेक्स्ट को अगर हमें रिप्लेस करना है तो इनमें से हम किसका इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो हम लोग यहाँ पे फाइंड एंड रिप्लेस टूल्स का इस्तेमाल करते हैं, जिससे किसी वर्ड को रिप्लेस करना है। सर ग्रामर चेक आपका ग्रामर चेक करने के लिए होता है, स्पेल चेक स्पेलिंग चेक करने के लिए होता है, और थेजारस जो होता है वो किसी भी वर्ड का साइनोनिम्स देने के लिए, साइनो एंड एंटो देना है तो थेजारस का इस्तेमाल करते हैं। और थेजारस जो है ये मेरा आता है रिव्यू टैब के अंदर। किस टैब के अंदर क्या है ना, किस मेन्यू के अंदर क्या है, पूरा अच्छे से देख के जाना प्यारे बच्चों, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा बनेगा बनेगा, ठीक है। किस मेन्यू के अंदर क्या है पूरा दिमाग में रख लीजिएगा, ठीक है। अब दो तीन चीजें और बताता हूं कि आपको स्पेलिंग एरर जो है, आपका स्पेल एरर वो किससे चेक होता है, तो वो मेरा एफ सेवन से चेक होता है स्पेलिंग एरर। उसके बाद अगर सॉरी स्पेलिंग चेक अगर हम बात करते हैं तो एफ सेवन से शॉर्टकट की, और थेजारस का जो शॉर्टकट की होता है वो मेरा शिफ्ट प्लस एफ सेवन होता है, शिफ्ट प्लस एफ सेवन होता है। अगर आपका स्पेलिंग एरर आ रहा है तो वो आपका रेड कलर में देगा, और ग्रामेटिकल एरर है वो आपका ग्रीन कलर में देगा, और अगर आपका हाइपरलिंक वगैरह बन रहा है तो वो आपका ब्लू कलर में देगा। कभी-कभी कलर से भी क्वेश्चन बनता है। Spelling error red colour, grammatical error green colour, ठीक है, ऐसे याद रखिएगा। चलिए next question, how can you change the orientation of specific page in Microsoft. आप ओरिएंटेशन को कैसे चेंज कर पाएंगे, यानी कि पेज को आप पोर्ट्रेट से लैंडस्केप करना चाह रहे हैं तो क्या कर रहे होंगे, ठीक है। अगला है use the break button to the insert button, जी नहीं, तो ये तो होएगा नहीं। ओरिएंटेशन चेंज करना यानी ये और ये चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, हम पेज ओरिएंटेशन का ऑप्शन का यूज कर रहे हैं, तो राइट आंसर ये हो गया। तो ये आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो गया, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, how can insert a new page. New page insert करने का शॉर्ट, देखो पूछा क्या है ना, how can insert a new page break. तो हम लोग क्या करेंगे, हम इंसर्ट टैब में जाएंगे और पेज ब्रेक का इस्तेमाल करेंगे। अगर शॉर्टकट की पूछा रहता तो ऑप्शन नंबर ए होता, लेकिन इसमें शॉर्टकट की नहीं पूछा गया है, ठीक है। शॉर्टकट की पूछा रहता नया पेज के लिए तो कंट्रोल प्लस एंटर होता, लेकिन शॉर्टकट की नहीं, प्रोसेस पूछा गया, इसलिए आंसर मेरा ऑप्शन नंबर बी होगा। तो ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, कुछ कुछ बच्चों को थोड़ी सी परेशानियां आ रही होगी क्योंकि प्रैक्टिकल चीजें है। अब व्हाट्सएप चलाना कोई आपको नहीं ना सिखाया, अभी मैं आपसे पूछ दूं कि मेरे को ये बताओ कि व्हाट्सएप में किसी को इमेज भेजना है कैसे करोगे? आ, अरे सर इतना क्यों पूछ रहे हो आप, बताओ ना, मैं कर दूंगा, ठीक है। आंख बंद करके इमेज आप सेंड कर दोगे किसी को, आंख, आंख बंद करके किसी को लोकेशन सेंड, क्यों? क्योंकि आप यूज कर लिए। एमएस ऑफिस को मैं कभी नहीं प्रीफर करता हूं कि उसको कोई पढ़े, रट्टा मारे, that is a practical thing, उसको यूज करे। और ये, ये मेरा ऑब्जर्वेशन है, मैं आप लोगों को बता देता हूं आज इस क्लास पे अभी कि अगर किसी बच्चे को एमएस ऑफिस आ रहा है ना, वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट, तो वो कभी बेरोजगार नहीं रह सकता है, ठीक है। वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट को अगर अच्छा सा कमांड कर लिया तो उसको नौकरी हमेशा मिल, मिल सकती है, ठीक है। चलिए next question, how can align the text both left and right. Left right दोनों अलाइनमेंट देना है तो किसका इस्तेमाल करेंगे? तो हम लोग यहाँ पे, जस्टिफाई uh, का इस्तेमाल करेंगे, जो लेफ्ट और राइट दोनों का इस्तेमाल कर रहा होगा, ठीक है, लेफ्ट और राइट, ठीक है, जस्टिफाई अलाइनमेंट का इस्तेमाल करेंगे जो लेफ्ट राइट दोनों का इस्तेमाल कर रहा होगा। Next question, how does the count A. अब ये एक्सेल से है बेटा, एक्सेल में एक नया चीज ऐड ऑन कर देता हूं। एक्सेल में ना फंक्शन से क्वेश्चन पूछा जाता है, फंक्शन से क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए, तो जैसे फंक्शन लिखने का तरीका मैं बता देता हूं। जैसे ये फंक्शन है, क्या होगा, हम इक्वल टू काउंट और ए, ठीक है, ये फंक्शन लिखने का तरीका है। अब फंक्शन यानी कि फॉर्मूला। अब आपसे ये पूछा गया कि इस फंक्शन का क्या यूज है। जैसे कि हम लोग बात करते हैं कि सम एक फंक्शन है जो सारे सेल के वैल्यू को ऐड करेगा। अगर हम लोग बात करते हैं कि भाई मैक्सिमम एक फंक्शन है जो सारे फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू आउटपुट देगा, तो आपसे ये पूछा गया है कि काउंट ए फंक्शन क्या काम करेगा। टोटल 371 फंक्शन है, ठीक है। Count the number of cell that are not empty in range, calculate the average, गलत है। Cell contain number in a range, ये भी गलत है, आ, ये भी गलत है, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर है। देखो दो तीन पॉइंट है जो समझिएगा, ठीक है, ठीक है। अगर आ गया तो मतलब किसी भी पॉइंट को हम छूना नहीं, मतलब आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, अरे मेरे भाई अब वहां पे जाके आप ऑफिस में काम करोगे तो एमएस ऑफिस तो आना ही चाहिए, ठीक है। चलिए, तो बेटा काउंट और काउंट ए में क्या फंक्शन है ये याद रखना। एक काउंट होता है और एक काउंट ए होता है, ठीक है। काउंट और काउंट ए होता है। काउंट क्या करता है, काउंट का जो यूज होता है वो समझिएगा कि आपको सिर्फ ये पूरे सेल में जितना नंबर होगा वही बताएगा। अब मैं दोनों का एग्जाम्पल मैं दे देता हूं कि ये मेरा एक्सेल का सेल है, ठीक है, एक्सेल का सेल है, और यहाँ पे मैंने एक लिखा, यहाँ पे दो लिखा, और यहाँ पे मैंने ब्लैंक छोड़ दिया, और यहाँ पे मैंने ए लिखा। अगर मैं काउंट फंक्शन यहाँ पे लगाऊंगा यानी कि ये वाला फंक्शन, तो मेरा आंसर दो होगा, और ये वाला फंक्शन लगाऊंगा तो आंसर मेरा तीन होगा। अब समझ में आ गया क्या दोनों में अंतर है? समझ में आ गया ना कि काउंट और काउंट ए में क्या दिक्कत है, मुझे बताना नहीं पड़ेगा।
चलिए नहीं आज ही क्लास है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which keyboard shortcut use to auto sum. Auto sum का शॉर्टकट की क्या है? ऑटो सम का शॉर्टकट की है alt plus equal to. Alt plus equal to auto sum का शॉर्टकट की। शॉर्टकट की आपको याद ही करना पड़ेगा। मैं कोशिश करूंगा एक पीडीएफ आपको दे दूं ताकि आप मेमोराइज करके एग्जाम एटलीस्ट निकाल लो अपना, ठीक है। चलिए क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, which Excel feature use to quickly copy the content of cell to adjust. Quickly copy करने के लिए, यानी कुछ भी अगर यहाँ पे हम लिखे हैं, ठीक है, और यहाँ ऑटोमेटिक अगले सेल में चला जाए, तो इसके लिए क्या करेंगे, तो इसके लिए ऑटो फिल का इस्तेमाल करेंगे। ऑटो फिल यानी खुद ब खुद फिल कर जाए, तो ऑटो फिल एज टूल्स है जो ऑलरेडी क्या करेगा, तो फिल कर देगा कंटेंट को इस सेल में, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, विच एक्सेल फीचर यूज्ड, अच्छा ये हो गया। अगला है how can you merge two or more cell in Excel. दो सेल को अगर मर्ज करना है तो हम किसका इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो मर्ज सेल का इस्तेमाल करेंगे। याद रखिएगा मर्ज सेल क्या करता है, आ, आपका दो सेल होता है और दो सेल को जोड़ देता है और एक कंबाइंड सेल बनाता है, तो that is called merge cell. तो ये मेरा हो गया मर्ज सेल का यूज। समझ में आ गया मर्ज सेल का क्या यूज होता है, तो दो सेल को जोड़ के एक सेल बनाना है तो मर्ज सेल का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट सवाल, which formula can be use to add the value in cell A and B. पूछा यह गया है कि सिर्फ सेल ए और सेल बी वन का वैल्यू को जोड़ना है तो इनमें से किसका इस्तेमाल करेंगे। तो याद रखिएगा बेसिकली ये हमारा क्या होगा, सिर्फ दो का इस्तेमाल करना है ना, तो हम लोग इसका यूज कर रहे होंगे ये, ठीक है, ये ये मेरा राइट आंसर। दो तीन पॉइंट है जो आपको दिमाग में समझना चाहिए, ठीक है। अगर मैं लिखता हूं sum A one comma B one, तो ये क्या करेगा, सिर्फ ये दोनों का वैल्यू ऐड करेगा। और अगर मैं लिखता हूं sum A one colon B one, तो ये क्या करेगा, ये रेंज बताएगा, ये पूरे रेंज का वैल्यू को ऐड करेगा, यानी ए वन से बी वन तक जितना वैल्यू होगा सबको ये ऐड करके देगा। तो ये पूरा रेंज बताता और ये क्या करता है स्पेसिफिक को। तो यहां अगर से जैसा शब्द लिखा रहता तो हम लोग ये आंसर करते, लेकिन यहां पे लिखा है सिर्फ दो, कि ए वन और ए टू को, तो याद रखिएगा आंसर मेरा यहां पे ये वाला होगा। अगर ये नहीं होता तो हम लोग कॉलन देते, ठीक है। ये बताता है से, यानी कि ए वन से बी वन, ठीक है, ए वन से ए टेन, ऐसा कुछ, ठीक है। Next question, which Access object use to automate repeated task और टू परफॉर्म कॉम्प्लेक्स ऑपरेशन। तो इसके लिए और किसी काम को ऑटोमेटिक करते रहे, बार बार होता रहे, उसके लिए कौन सा टूल्स का इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए मैक्रोस का इस्तेमाल करेंगे। M S Word, Excel, PowerPoint सब में एक टूल्स होता है मैक्रो के लिए, और उस मैक्रो होता है जिसका यूज होता है किसी ऑटोमेटिक टास्क को अंजाम देने के लिए, ठीक है। इसके पीछे की बहुत लंबी स्टोरी है, लेकिन अभी समय नहीं है, फिलहाल याद रखिएगा ऑटोमेटेड के लिए हम लोग मैक्रो का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलिए और कोई और तो कुछ इसमें इंपॉर्टेंट नहीं। हाँ, फॉर्म क्या होता है? यूजर एंट्री, यूजर एंट्री चीजें हैं जिसको एडिट किया जा सकता है, उसको हम लोग फॉर्म कहते हैं। और रिपोर्ट क्या होता है? जिसको हम लोग कांट भी एडिट कर सकते हैं, यानी जिसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं, रिपोर्ट को हम लोग एडिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया। Next question, text encryption is in it. Text text को इनक्रिप्ट किया जाता है, क्यों किया जाता है? uh, ठीक है, अगर मैं हाई लिखता हूं, हाई को मैं कोड कर देता हूं वन जीरो में, दैट is called encryption. तो इंक्रिप्शन क्यों किया जाता है ये पूछा गया। तो इंक्रिप्शन किया जाता है किसके लिए? तो सिक्योरिटी के लिए इंक्रिप्शन किया जाता है, सिक्योरिटी के लिए इंक्रिप्शन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा सा जल्दी, अब मैं तेजी ला रहा हूँ थोड़ा, ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाए तो सही नहीं है, कम वीडियो में ज़्यादा चीज़ चला जाए, वही कोशिश करूंगा। तो which option use to sort data in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर? असेंडिंग और डिसेंडिंग के लिए क्या करेंगे? तो बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, हाँ बिल्कुल, तो डेटा में जाके हम लोग सॉर्ट कर देंगे, वो मेरा हो जाएगा। डेटा में जाके सॉर्टिंग कर देंगे तो मेरा सॉर्ट का काम। ये मेन्यू बेस्ड क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन क्या है? Which command in Microsoft Word use to protect a document with a password? Password से अगर प्रोटेक्ट करना है तो क्या इस्तेमाल करेंगे? तो प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट का इस्तेमाल करेंगे। प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट है जो इस्तेमाल कर रहे होंगे और उससे मेरा प्रोटेक्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा सा अगर दिक्कत आ रहा होगा तो उसको बर्दाश्त कर लीजिएगा, क्योंकि जब आप एम एस वर्ड देखे नहीं तो थोड़ा सा दिक्कत तो आएगा ही। अगला सवाल, an statement that is executed automatically by the system as a side of an modification to the database known as, तो दैट इज कॉल्ड ट्रिगर, ठीक है। ये डेटाबेस से सवाल लिया गया। डेटाबेस में ट्रिगरिंग एक ऐसा सिस्टम होता है जिसका यूज करते हैं किसी ऑटोमेटेड टास्क को अंजाम देने के लिए इन डेटाबेस में। अब ये ऑटोमेटेड टास्क क्या होता है, सिंपल सा ऐसा समझिए कि आ, अगर मैं ऐसा कुछ कोड लिख देता हूं कि जैसे ही आपका मतलब 90 परसेंट, एट्टी परसेंट से ज़्यादा नंबर आएगा आपको डेस्टिनेशन डिस्टिंक्शन दिख जाएगा और आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा फी में। तो इस तरह के चीज़ें अगर हम ऑटोमेटिक डेटाबेस में डालना चाह रहे हैं तो हम प्रीफर क्या करेंगे, तो हम ट्रिगर का इस्तेमाल करेंगे। तो इन डेटाबेस में ऑटोमेटिक काम के लिए ट्रिगरिंग का इस्तेमाल किया जाता है। Next question, to search result are generally present in a list of result often referred to, ठीक है, to search result are generally present in a line of result. आप गूगल में जाके कुछ सर्च करते हैं और ऑलरेडी वो मिल जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं search engine result page. Search engine result page कहते हैं। ये अब इंटरनेट से क्वेश्चंस आ गया, आप इंटरनेट में जाके कोई चीज सर्च कर रहे हैं और आपको वो पूरा दिख रहा है ना, अड्डा 247 पूरा लिस्ट दिख जाता है कि भाई ये ये वेबसाइट है, that is called search engine result page, ठीक है। Next question, which of the following to calculate the payment of a loan based on the constant payment and constant interest rate. EMI जो कैलकुलेट किया जाता है वो कौन सा फॉर्मूला से किया जाता है, तो पीएमटी फॉर्मूला से ईएमआई कैलकुलेट किया जाता है एक्सेल वगैरह में। तो ये याद रख लेना, जैसे मैंने बताया कि 371 एक्स फॉर्मूला है जो एक्सेल में इस्तेमाल किया था, उनमें से भी एक हमारा ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये पावर पॉइंट से क्वेश्चन आ गया है। Which view in Microsoft PowerPoint allow to see multiple slide at once. ये मैं अभी प्रैक्टिकली करके दिखा दूंगा। ये स्लाइड है, ठीक है, ये मेरा स्लाइड है, ठीक है। मैं व्यू में जाता हूं और मुझे सारा स्लाइड एक बार देखना है, क्या करूंगा, स्लाइड सॉर्टर कर दूंगा।
स्लाइड सॉर्टर करूंगा, सारा स्लाइड आपको एक साथ दिख रहा है, दिख रहा है मल्टीपल स्लाइड एक टाइम, एक बार में सारा स्लाइड को देखना है, क्या कर दो, स्लाइड सॉर्टर कर दो। थोड़ा सा आपके बारे में बता ही देते हैं। ये आपका नॉर्मल है, अगर कुछ नहीं कर रहे हो तो नॉर्मल व्यू हो गया। आउटलाइन व्यू क्या हो गया, अगर आउटलाइन व्यू में कहते हैं तो मेरा इस तरह दिखता है, मैं कर दूं क्या, देखो इस तरह, अरे यार दिखा ना, हैंग कर गया, जाओ तुम लोग दिखाने के चक्कर में ना बोर्ड मेरा हैंग कर गया, अब कैसे पढ़ाऊंगा। देखो ये मेरा आउटलाइन आ गया, कोई दिक्कत नहीं, सही हो गया। अगर मैं सारे पीपीटी को अगर इंडेक्स के फॉर्म में दिखाना चाहता हूं तो वो आउटलाइन व्यू होता है। स्लाइड सॉर्टर ऑलरेडी बता चुके हैं। नोट्स पेज क्या होता है, अगर स्लाइड के बारे में नीचे कुछ लिखना है that is called that is called notes page, यानी कि if you want to write about the slide वो आप करते हैं नोट्स पेज में। रीडिंग व्यू क्या होता है, रीडिंग व्यू आपका फुल स्क्रीन व्यू, जो फुल स्क्रीन व्यू है उसको रीडिंग व्यू कहते हैं। और खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मारना इसके ही कहते हैं, खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मारना इसे ही कहते हैं, क्योंकि हम फुल स्क्रीन करके हम फंस गए हैं। चलिए चलिए ठीक है, तो ये मेरा हो गया, तो याद रखिएगा। और वेब लेआउट क्या होता है, वेब लेआउट में आपको जो वेब के फॉर्म में दिखता है वो वेब लेआउट होता है। अच्छा दो तीन चीज और याद, एक होता है मास्टर व्यू होता है। अगर आपको कुछ ऐसा चेंजेस करना है कि एक चेंजेस करें और सारे स्लाइड में चला जाए, मानते हैं कि ये ऊपर में पट्टी दी है, हम चाह रहे हैं कि सारे स्लाइड में एक क्लिक में पट्टी चला जाए, तो हम स्लाइड मास्टर पे करेंगे। स्लाइड मास्टर में अगर आप कोई चेंजेस डालते हैं तो इंप्लीमेंट टू ऑल, वो मेरा स्लाइड मास्टर होता है। सारा स्लाइड को एक बार देखना है तो स्लाइड सॉर्टर, स्लाइड सॉर्टर होता है। बस ये दो तीन लाइन है जो याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो ऑलरेडी बता चुके हैं वेब लेआउट, रीडिंग व्यू बता। अगला क्वेश्चन क्या है, which of the key advantage of WiFi for internet. WiFi का फुल फॉर्म क्या है ये समझ लीजिएगा। वाईफाई का फुल फॉर्म होता है, एक सेकंड, अच्छा ये पहले saving a file from internet to computer. आप इंटरनेट से कंप्यूटर में अपने फाइल को लाते हैं उसे क्या कहा जाता है? अगर इंटरनेट से कंप्यूटर में कोई फाइल लाते हैं उसे कहा जाता है downloading, that is called the downloading. और अपने कंप्यूटर से अगर इंटरनेट जा रहे हैं दैट इज कॉल्ड अपलोडिंग। तो डाउनलोडिंग और अपलोडिंग समझ में आ गया क्या होता है। तो अपलोडिंग क्या है, अगर हम मेरे मोबाइल से इंटरनेट पे जा रहा है अपलोड हो रहा है, वहां से नीचे आ रहा है डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। Next question, is a small program that embedded inside a GIF, ठीक है। आप जिफ क्या होता है, बहुत सारे एनिमेटेड इमेजेस वगैरह देखते हैं, ठीक है। बस मैं इकसठवां नंबर में है, चालीस क्वेश्चन और करेंगे। मैं अगर मैंने थंबनेल में लिख दिया है कि सौ क्वेश्चन, तो सौ क्वेश्चन करके ही जाएंगे। थोड़ा सा और आधा घंटा का समय लेंगे, सौ क्वेश्चन, थोड़ा सा समय पेशेंस रखो, सौ क्वेश्चन और, ठीक है, सौ नहीं चालीस क्वेश्चन और, ठीक है। Is a small program embedded inside a GIF. GIF के अंदर, जिफ क्या है ऑलरेडी मैं पहले बता देता हूं, ठीक है। आ, हाँ, जिफ क्या है पहले उसके बारे में। जिफ एक तरह का इमेज का टाइप होता है, आपने बहुत बार एनिमेटेड इमेज देखा होगा, दैट इज कॉल्ड जिफ होता है, ग्राफिकल इंटरचेंजेबल फॉर्मेट। तो पूछा गया है कि आ, जिफ के अंदर इनमें से कौन सा पार्ट हो सकता है, तो याद रखिएगा कोई भी इमेज के अंदर कोई वेब बग हो सकता है, कोई भी एरर हो सकता है, बग का मतलब एरर हो सकता है, ठीक है। तो वेब बग हो सकता है। थोड़ा सबके बारे में बताना जरूरी हो, मैं नहीं बताऊंगा तो मेरा मतलब मेरे को खुद ही संतुष्टि नहीं मिलता। चलिए, अगला सर स्पैम क्या होता है? अगर ईमेल, अगर आपका अनवांटेड ईमेल जो आपको मिलता है उसको स्पैम कहा जाता है। सर कुकीज क्या होता है? कुकीज आपके ब्राउजर के अंदर एक फोल्डर होता है जो आपके सारे ब्राउजिंग एक्टिविटी को मॉनिटर करता है। आपके सारे ब्राउजिंग एक्टिविटी को मॉनिटर कौन करता है? तो वो कुकीज। कुकीज आपके ब्राउजर के अंदर एक फोल्डर है, आप जो भी सर्च करते हैं सबको रिकॉर्ड करके रखता रहता है। तो याद रखिएगा cookies is a file which inside your browser which monitor and store your browsing activity. Clear है? तो ये मेरा हो गया। स्पाईवेयर क्या होता है, थोड़ा सा स्पाईवेयर के बारे में बताते हैं। स्पाईवेयर एक तरह का मालवेयर होता है जो आपके कंप्यूटर में अगर इंस्टॉल हो गया तो आपके कंप्यूटर का इंफॉर्मेशन एक्सेस करेगा और किसी और को ट्रांसफर करेगा बिना आपकी जानकारी का। That is called spyware. तो spyware is a type of malware which access data and information from your system and transfer to another is known as a spyware without your knowledge. ठीक है, ठीक है, thank you Sarita, thank you. Next question, which organisation played significant role in development of internet? Internet को डेवलप करने में इनमें से कौन सा कंपनी जो बहुत बड़ा रोल प्ले प्ले किया होगा इंटरनेट को डेवलप करने के लिए? ठीक है, चलिए, ठीक है, क्या हो गया? गूगल नहीं यार, गूगल कैसे, डारपा हो जाएगा, डारपा। ठीक है, थोड़ा सा इसके बारे में बताना ही पड़ेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। डारपा होगा बेटा, गूगल तो बहुत बाद में आया, गूगल बहुत सबसे पहले आया था। फर्स्ट नेटवर्क जो था मेरा, फर्स्ट नेटवर्क का नाम था, उसका नाम था ARPANET, A R P A N E T, और उसी का ये दूसरा नाम है। ठीक है, आरपानेट क्या है? Advance research project agency network. Advance research research project agency network is the full form of ARPA. ठीक है, तो वही है यहाँ पे। ये डारपा क्या हो गया, तो डिफेंस एजेंसी रिसर्च प्रोजेक्ट, हाँ US defence agency research project agency, ये वाला पार्ट है। ठीक है, तो ये बेसिकली याद रखिएगा दुनिया का पहला नेटवर्क आरपा नेट है और उसी का ये घुमा के नाम है। ठीक है, तो आंसर मेरा होगा डारपा। डारपा है, जब पहला इंटरनेट बनेगा उसके बाद ना इंटरनेट नेटवर्क, पहला नेटवर्क बनेगा उसके बाद ना इंटरनेट आएगा, तो याद रखिएगा डारपा है जो सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है, यानी कि आरपा नेट है। आ, उसके बाद इंटरनेट 1969 में पहला नेटवर्क बना जिसका नाम आरपा नेट है, जिसको यूएस आर्मी ने बनाया। उसके बाद 1983 में उसी टीम के एक मेंबर थे जिनका नाम था विंट सर्फ, और उन्होंने इंटरनेट का जन्म दिया। और उसके बाद 1989 में टिम बर्नर ली आए और उन्होंने ट्रिपल डब्ल्यू का जन्म किया और उसके बाद इंटरनेट के बारे में दुनिया जान गया। तो ये 1989 में ट्रिपल डब्ल्यू बना, उसके बाद 1991 में उसको मार्केट में उतारा गया था, डेवलप हुआ था 1989 में और उसको मार्केट में लाया गया था 1999 में। उसके बाद फिर 98 में गूगल आया, तब सर्च इंजन के बारे में लोगों ने जानना स्टार्ट किया और फिर 2004 में फेसबुक आया, उसके बाद लोग सोशल मीडिया के बारे में जानना स्टार्ट हुए। तो ये इसके पीछे कहानी है, लेकिन शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में ही हो गया था जब दुनिया का पहला नेटवर्क बना था, दैट इज कॉल्ड आर्पानेट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला question, the style sheets file will not be loaded by the browser if you omit. ठीक है, ये थोड़ा सा इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, ठीक है, इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ठीक है, तो रेल इज द राइट, हटाते ज्यादा इसमें दिमाग नहीं खराब करेंगे। Which of the following is the example of high level programming language widely used for general purpose programming and software development? इनमें से कौन सा है जो एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है? आ, पहले अब लैंग्वेज के बारे में बताते हैं। बेसिकली क्या होता है कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दो प्रकार का होता है, एक लो लेवल और हाई लेवल। लो लेवल वो होता है जिसको कंप्यूटर बहुत आसानी समझ सकता है, हाई लेवल वो होता है जिसको यूजर बहुत आसानी समझ सकता है। लो लेवल में आता क्या है? लो लेवल में हमारा आ जाता है, याद रखिएगा, लो लेवल में हमारा आता है जिसका नाम हम लोग कहते हैं, क्या उसको कहेंगे? आ, हाँ, लो लेवल में हमारा आ जाता है असेंबली लैंग्वेज और मशीन लैंग्वेज। और हाई लेवल में क्या आता है, जितना जावा है, सी प्लस प्लस है, ये सब मेरा हाई लेवल की कैटेगरी में आता है। तो राइट आंसर क्या हो गया मेरा यहाँ पे? हाँ, और जो हाई लेवल जो लैंग्वेज होता है और उसको जो कोड लिखा जाता है उसको कहा जाता है सोर्स कोड। ठीक है, सोर्स कोड, ठीक है, सोर्स कोड का। तो राइट आंसर क्या हो गया मेरा? Source code is the right answer. अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक, एक सेकंड, अच्छा एग्जाम्पल, एक सेकंड रुक जाओगे, इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। पूछा क्या है, in example high level programming language widely use for, तो लैंग्वेज का नाम पूछा है ना, सॉरी बेसिक होगा, basic is the right answer, बिल्कुल सबका सही है, basic is the right answer, याद रखिएगा। मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि दो लेवल है, लो लेवल और हाई लेवल। ठीक है, तो लो लेवल में मेरा असेंबली आता है और मशीन आता है, और हाई लेवल में मेरा बेसिक आ जाएगा, कोबोल आ जाएगा। ठीक है, ये सब तो सिर्फ लैंग्वेज का नाम पूछा गया है, इसीलिए आंसर मेरा बेसिक होगा। Beginner all purpose symbolic instruction code इसका फुल फॉर्म होता है, जो सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शन को लिखने में इस्तेमाल लाया जाता है। तो राइट आंसर मेरा ये हो गया। Next question, M S Access database saved as, M S Access database है उसका एक्सटेंशन क्या है? बेटा आपका एक्सटेंशन से भी क्वेश्चन बनेगा, आप याद रखिएगा एम डी बी होगा इसका एक्सटेंशन। एक्सटेंशन दो तीन पॉइंट याद रखिए, जैसे इमेज का जेपीजी किसका होता है, इमेज का होता है। पीएनजी किसका होता है, तो इमेज का होता है। बीएमपी किसका होता है, तो इमेज का होता है बीएमपी। उसके बाद हमारा आ, ये सब इमेज का हो गया। इसके बाद याद रखिएगा आपका पूछा ये जाए कि वर्ड का एक्सटेंशन क्या होता है, वर्ड का extension dot D O C X होता है। एक्सेल का एक्सटेंशन क्या होता है, एक्सेल का extension dot X L S X होता है। ठीक है, उसके बाद पावर पॉइंट का एक्सटेंशन क्या होता है, पावर पॉइंट का एक्सटेंशन क्या होता है, तो डॉट पी पी टी एक्स होता है। उसके बाद नोटपैड का एक्सटेंशन क्या होता है, अब किसका पूछा जाए भगवान मालिक है, डॉट टी एक्स टी कहा जाता है। ठीक है, ये मेरा टी एक्स टी हो गया। ठीक है, ये हमारा हो गया। चलिए next question, Is a interface drawn between the process data information. याद रखिएगा कंप्यूटर में जो इनपुट दिया जाता है उसको हम लोग डेटा कहते हैं और जो रिजल्ट मिलता है उसको हम लोग इंफॉर्मेशन कहते हैं। तो डेटा और इंफॉर्मेशन, कंप्यूटर को इनपुट क्या देते हैं? डेटा। रिजल्ट क्या मिलता है? आउटपुट। यानी ये इनपुट होता है और ये आउटपुट मिलता है। और इनपुट से आउटपुट को प्रोसेस करने का काम ही है कंप्यूटर का। बेसिकली कंप्यूटर काम क्या करता है? तो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है, इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करता है, दो चीज। और यहाँ पे एक लॉजिकल क्वेश्चन है, इनमें से ही इन दोनों के बीच में मीडिएटर का काम कौन करेगा? तो वो मेरा नॉलेज है। नॉलेज है जो डेटा और इंफॉर्मेशन के बीच में मीडिएटर का काम करेगा। इससे दो सवाल ये भी पूछा जा सकता है, कंप्यूटर में इनपुट क्या लिया जाता है? डेटा। कंप्यूटर आउटपुट क्या देता है? इंफॉर्मेशन। ठीक है, दोनों के बीच में मीडिएटर कौन है? तो मेरा knowledge. Next question, which of the following uh, communication protocols commonly used for uh, establishing secure and encrypted connection between a web browser and web server? Secure and encrypted connection के लिए SSL का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, ठीक है, सिक्योर सॉकेट लेयर। तो ये याद रखिएगा। ये अब यहाँ थोड़ा सा नेटवर्किंग पे आ जाते हैं। ये प्रोटोकॉल से क्वेश्चंस लिया गया है। हर प्रोटोकॉल का अलग अलग यूज है। जैसे कि यहाँ पे टीसीपी आईपी ऑलरेडी एक नेटवर्किंग प्रोटोकॉल मॉडल होता है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म होता है। एफटीपी क्या है? एफटीपी का मतलब है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो फाइल अपलोड और डाउनलोड का काम करता है। यूडीपी क्या होता है? यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो कनेक्शन लेस का काम करता है। एचटीटीपी और एचटीटीपीएस क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और hyper text transfer protocol secure. इसका काम क्या होता है? तो ये आप अपने लैपटॉप से किसी वेब पेज को एक्सेस करते हैं ना, तो आपके मोबाइल से या लैपटॉप से वेब पेज को एक्सेस करने का काम कौन करता है? तो वो मेरा एचटीटीपी करता है। तो ये हो गया इसके बारे में यूज। तो सबका यूज ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला है व्हाट दैट सीमॉस का मतलब क्या होता है? सीमॉस का मतलब होता है कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। आपके कंप्यूटर में एक बैटरी लगा होता है जो इंटरनल सारे सेटिंग को बैकअप दिया रहता है, वो मेरा सीमॉस है। तो सीमॉस एक तरह का बैटरी है जो, जो हमने बात किया था ना बायोस के बारे में, तो बायोस को बैकअप कौन देगा? वो सीमॉस देगा। आपके लैपटॉप में घड़ी लगी होती है, उसको बैकअप कौन देता है? तो ये मेरा सीमॉस देता है। ठीक है, चलिए, तो इसका फुल फॉर्म हो गया। अगला है what is the shortcut to apply the currency format. तो करेंसी फॉर्मेट में क्या आ जाएगा? ये डॉलर आ जाएगा। ठीक है, दिमाग लगाना होगा थोड़ा। ये परसेंटेज फॉर्मेट में देता है, ये सिंबल फॉर्म में देता है। तो शॉर्टकट की का एरिया थोड़ा सा बड़ा है, मैं बार बार यही कह रहा हूँ कि मैं चाहूंगा एक शॉर्टकट की का एक पीडीएफ आप तक पहुंचा दूं ताकि आप उसको याद कर सकें। अगर फिर भी अगर रिक्वायरमेंट कहीं से हो जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, शॉर्टकट की से तीन चार क्वेश्चन रहेगा, दो तीन ही रहेगा लेकिन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब which among the following not a search engine. इनमें से कौन सा है जो सर्च इंजन नहीं है? आर्ची में सर्च इंजन जैसे गूगल सर्च इंजन होता है, ठीक है, आर्ची सर्च इंजन है, गूगल सर्च इंजन है, नेक्सस मेरा सर्च इंजन नहीं है। नेक्सस क्या है? तो ये मेरा ब्राउजर है, ये मेरा ब्राउजर है। याद रखिएगा first text browser, first text based browser यही था। फर्स्ट टेक्स्ट बेस्ड ब्राउजर कौन है? तो ये नेक्सस था। अगर आपसे पूछा जाए कि फर्स्ट ग्राफिकल ब्राउजर कौन है, फर्स्ट ग्राफिकल ब्राउजर कौन है, तो वो मेरा है मोज़ेक, ठीक है, मोज़ेक।
फर्स्ट ग्राफिकल ब्राउजर कौन है, तो वो मेरा मोज़ेक है, ये याद रखिएगा। First graphical browser Mosaic, first text browser Nexus, और नेक्सस का पहला नाम था हमारा ट्रिपल डब्ल्यू, ठीक है, यही बाद में रीनेम करके नेक्सस बनाया गया। बाकी ये भी मेरा सर्च इंजन है और ये भी मेरा सर्च इंजन है, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पे ना दो तीन चीज दिमाग में रखना। आ, आ, 69 का हिंदी क्या था, हिंदी में कुछ गड़बड़ था क्या? हाँ हिंदी थोड़ा सा गड़बड़ रहने दो, हिंदी गलत है, सॉरी माफ कीजिएगा, हिंदी गलत है, उसका ट्रांसलेशन गलत है। एक सवाल और याद रखिएगा यहाँ पे, आपको ना ये पूछा जा सकता है इनमें से कौन सा ब्राउजर है, कौन सा सर्च इंजन है। आपको ये क्रिस्टल क्लियर रखना पड़ेगा कि गूगल क्रोम ब्राउजर होता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउजर होता है, एज एक ब्राउजर होता है, ओपेरा मिनी ब्राउजर होता है, गूगल एक सर्च इंजन होता है, यहाँ पे हमारा आर्ची एक सर्च इंजन होता है, हमारा बिंग एक सर्च इंजन होता है। ये आपको दिमाग में रखना पड़ेगा एग्जाम के लिए, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। Next question, which of the following is correct, इनमें से कौन सा सही है? तो याद रखिए एक एमबी बराबर एक हज़ार चौबीस बिट गलत है, एक टेराबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस के बी ये भी गलत है, एक जीबी बराबर एक हज़ार चौबीस एम बी ये सही है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको बताना ही पड़ेगा, जुगाड़ उपाय नहीं है। मेमोरी के सबसे छोटी यूनिट होती है बिट, बिट का बराबर जीरो या वन। उसके बाद हमारा होता है निबल, निबल का मतलब होता है चार बिट, और उसके बाद मेरा होता है बाइट, और बाइट का मतलब होता है आठ बिट, और उसके बाद होता है मेरा केबी, केबी का मतलब होता है एक हज़ार चौबीस बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट होता है। उसके बाद होता है एमबी, और एमबी का मतलब एक हज़ार चौबीस केबी होता है कि एमबी के बाद हमारा जीबी होता है, और एक जीबी बराबर एक हज़ार चौबीस एमबी होगा, और जीबी के बाद मेरा टीबी होता है, टीबी बराबर एक हज़ार चौबीस जीबी होगा। उसके बाद मेरा पीबी होता है यानी कि पेटाबाइट, और एक हज़ार चौबीस टीबी होगा। उसके बाद पीबी के बाद हमारा ईबी होता है एक्साबाइट, एक हज़ार चौबीस पीबी होगा। उसके बाद जेडबी होता है जेटाबाइट, एक हज़ार चौबीस, और नहीं ईबी के बाद हाँ जेडबी एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट हो गया। जेडबी के बाद मेरा यहाँ लिख देता हूँ, जेडबी के बाद मेरा होता है वाईबी, एक, एक वाईबी बराबर एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट। उसके बाद मेरा होता है ब्रोंटो, ब्रोंटो का मतलब होता है एक हज़ार चौबीस वाईबी। उसके बाद मेरा होता है जियोप, और जियोप बराबर एक हज़ार चौबीस ब्रोंटो, ठीक है, ये मेरा हो गया, ठीक है। तो राइट आंसर मेरा क्या हो गया यहाँ पे, राइट आंसर के बारे में अगर मैं बात करूँ तो राइट आंसर मेरा यहाँ पे ऑप्शन नंबर, ये पूरा हिरार्की मैंने ऑलरेडी बता दिया एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, स्क्रीनशॉट ले लो, याद कर लो, जैसे भी करना कर लो, ये तुम्हारी कहानी है, ठीक है, ठीक है। चलिए तो सारा याद रख लीजिएगा, मैंने पूरी हिरार्की बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट स्क्रीनशॉट, यार अच्छा लग रहा है थोड़ा सा दुनिया को बता भी, क्लास अच्छा चल रहा है, मुझे भी, मैं इतने घंटे से चिल्ला रहा हूँ, आपको अच्छा लग रहा है तो थोड़ा लाइक वाइक करो, शेयर करो, लोगों तक पहुंचाओ कि यहाँ पे आपको आईसीटी की कंप्लीट क्लास दी जा रही है। Next, next class, ENIAC belong to the which generation? ENIAC मेरा फर्स्ट जनरेशन का computer, electronic numerical integrated automatic computer, electronic numerical integrated automatic computer इसका फुल फॉर्म होता है। थोड़ा सा शेयर करो यार, मतलब मजा नहीं आ रहा। तो कुछ कुछ नाम समझ लीजिए। Example of first generation computer का नाम क्या है, तो ये कुछ फर्स्ट, ये पूछा जाता है कि किस जनरेशन में कौन सा कंप्यूटर है, तो ये कुछ फर्स्ट जनरेशन का नाम है, ये कुछ सेकंड जनरेशन का नाम है और ये मेरा थर्ड जनरेशन है। मैं चाहूंगा कि ये नाम नहीं पूछे क्योंकि नाम याद रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। Next question, which network topology most fault tolerant with multiple path between them. यह पूछा यह गया है कि इनमें से कौन सा ऐसा टोपोलॉजी है जो सबसे ज्यादा फॉल्ट को अपने आप से दूर रख सकता है, तो आंसर मेरा होगा मैश टोपोलॉजी। सबके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि सर क्या क्या होता है। बस टोपोलॉजी क्या है, एक ऐसा टोपोलॉजी एक सेंट्रल वायर से सारा डिवाइस को कनेक्ट कर देगा, एक सेंट्रल वायर से सारा डिवाइस कनेक्ट किया रहेगा, वो मेरा बस टोपोलॉजी होगा। स्टार टोपोलॉजी क्या होता है, अगर सेंट्रल डिवाइस से सारा नोड कनेक्टेड है तो उसे हम लोग स्टार टोपोलॉजी कहते हैं। मैश टोपोलॉजी क्या होता है, अगर सारा नोड जो है वो ऐसे पॉइंट टू पॉइंट कनेक्टेड हो, यानी सब एक दूसरे से डायरेक्टली कनेक्टेड होगा, उसे हम लोग मैश टोपोलॉजी कहते हैं। और ये सबसे ज्यादा भरोसेमंद यही होता है, कुछ भी हो जाए ये क्रैश होने की संभावना बहुत कम होती है, नहीं के बराबर होती है, ठीक है। इसलिए बोला गया है मोस्ट, मोस्ट फॉल्ट टॉलरेंट और विथ मल्टीपल पाथ, किसी नोड के बीच में देखो बहुत सारा पाथ दिया गया, तो ये भी हो गया। अगला है सर रिंग टोपोलॉजी क्या होता है, रिंग टोपोलॉजी कुछ इस तरह होता है, ये तीन कंप्यूटर है, ये ऐसा जुड़ा रहेगा। तो अगर ये सबसे भरोसेमंद है, सबसे कम भरोसेमंद कौन है, आ, तो सबसे कम भरोसेमंद कौन है, तो हमारा ये जो रिंग है ये सबसे कम भरोसेमंद है। सर ट्री टोपोलॉजी क्या होता है, ट्री टोपोलॉजी कहने का मतलब ये हो गया कुछ इस तरह से अगर है, कुछ इस तरह से अगर चीजें हैं तो इसको हम लोग ट्री टोपोलॉजी कहते हैं, ठीक है। यानी हिरारिकल मैनर में है तो उसे हम लोग ट्री टोपोलॉजी कहते हैं, ठीक है। हिरारिकल मैनर में तो उसे हम लोग ट्री टोपोलॉजी कहेंगे, ठीक है। क्लियर है? चलिए समझ में आ गया कि ट्री टोपोलॉजी क्या होगा, कोई दिक्कत यहाँ पे, कोई कंफ्यूजन? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये सारा टोपोलॉजी समझ में आ गया क्या चीजें, अब टोपोलॉजी से क्वेश्चन पूछा ही जा सकता है, क्या होगा क्या नहीं होगा, ऑल that. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, which communication mode is used in most network where data can be send and receive simultaneously. ये आपको लिया गया है किससे सवाल, ये आपका लिया गया है आपका कंप्यूटर कम्युनिकेशन से लिया गया है तो और पूछा गया है कम्युनिकेशन मोड के बारे में। चलिए सबके बारे में चर्चा कर लेते हैं। Which communication mode used in most computer network where data can be sent and receive simultaneously, यानी कि एक मेरा सेंडर होगा और एक मेरा रिसीवर होगा और दोनों पैरेलली अगर ट्रांसमिट कर पा रहा है तो इसे क्या कहेंगे, अगर दोनों पैरेलली ट्रांसमिट कर पा रहा है तो इसे क्या कहेंगे, इसे हम लोग कहेंगे फुल डुप्लेक्स। दो तीन चीज है जो आपको समझना चाहिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सर सिंप्लेक्स क्या होता है, सिंप्लेक्स ऐसा कम्युनिकेशन मोड है जिसमें एक सेंडर होगा और एक मेरा रिसीवर होगा और वन वे कम्युनिकेशन होगा, यानी कि वन वे है, वन साइडेड है, दूसरा जवाब नहीं दे सकता है, वो मेरा हो गया सिंपल।
लाइट जरूर बंद कर देना।
ठीक, चलिए तो याद रखिए सिंप्लेक्स का अगर वन वे कम्युनिकेशन है उसे हम लोग सिंप्लेक्स कहते हैं। जैसे टीवी हम लोग देखते हैं वो सिंप्लेक्स का एग्जांपल है, रेडियो में सुनते हैं वो मेरा सिंप्लेक्स का एग्जांपल है, हम लोग कीबोर्ड से कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देते हैं वो भी मेरा सिंप्लेक्स का उदाहरण है। सर हाफ डुप्लेक्स क्या होता है? एक मेरा सेंडर है, एक मेरा रिसीवर है, एक मेरा सेंडर है, रिसीवर है, दोनों साइड से कम्युनिकेशन हो रहा है, लेकिन एक समय में एक ही जन कम्युनिकेट कर पा रहा है, वो मेरा वो मेरा हाफ डुप्लेक्स होता है। जैसे कि हम लोग जो व्हाट्सएप में जब टेक्स्ट करते हैं वो हाफ डुप्लेक्स का एग्जाम्पल है। दोनों का पैरेलल मैसेज नहीं आता, एक का जाता है एक का आता है, एक का जाता है एक का जाता है, तो वो मेरा हाफ डुप्लेक्स हो गया। हम लोग वॉकी टॉकी पे बात करते हैं, वो मेरा हाफ डुप्लेक्स का एग्जाम्पल हो गया। तो याद रखिएगा हाफ डुप्लेक्स में क्या है, आपका टेक्स्ट मैसेज आता है, आपका वॉकी टॉकी वो मेरा हाफ डुप्लेक्स में आ गया। सर फुल डुप्लेक्स में फिर क्या आता है? जो क्वेश्चन पूछा था वो फुल डुप्लेक्स का पूछा था कि दोनों साइड से पैरेलली कम्युनिकेट हो रहा है। तो हम लोग जो वीडियो कॉल पे बात करते हैं, हम लोग जो वॉइस कॉल पे बात करते हैं, ये सब मेरा फुल डुप्लेक्स का एग्जांपल है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, which communication medium use electrical signal to transmit data over copper wire and commonly used for Ethernet connection। ये जो क्वेश्चंस लिया गया है ये नेटवर्किंग वायर से क्वेश्चंस लिया गया है। तीन तरह का नेटवर्किंग वायर है जो इस्तेमाल होता है। पहला आपका एक होता है ट्विस्टेड पेयर वायर, जो बेसिकली लैन में इस्तेमाल किया जाता है और लैन को ही इथरनेट कहा जाता है। ठीक है, तो चूंकि इथरनेट पूछा गया इसलिए आंसर मेरा ट्विस्टेड पेयर हो गया। थोड़ा बाकी चीजों के बारे में चर्चा कर लें। दूसरा अगर मैं बात करता हूं कोएक्सियल केबल क्या होता है, वो वायर जो ब्रॉडबैंड में और टीवी एंटीना में इस्तेमाल किया जाता है उसको कोएक्सियल केबल कहते हैं। और तीसरा मेरा होता है ऑप्टिकल फाइबर वायर, जो सबसे फास्टेस्ट वायर होता है, जो आज के दौर में यही चल रहा है, बाकी सब आउटडेटेड हो गया। तो optical fibre is the fastest wire. तो याद रखिएगा फास्टेस्ट पूछा जाए तो ऑप्टिकल फाइबर, लोकल पूछा जाए, लैन पूछा जाए तो ट्विस्टेड पेयर, और मैन वगैरह पूछा जाए तो आंसर मेरा कोएक्सियल केबल। I hope आपको पूरा ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। Which of the following layer is responsible for converting electric impulse to bit stream? ये आपका OSI layer से क्वेश्चंस लिया गया है। क्या होगा? OSI layer में टोटल सात लेयर होता है। जैसे कि आपका पहला लेयर आपका फिजिकल है, दूसरा लेयर डेटा लिंक लेयर है, तीसरा नेटवर्क लेयर है, चौथा आपका होता है ट्रांसपोर्ट लेयर, और पांचवा आपका होता है सेशन लेयर, छठा होता है प्रेजेंटेशन लेयर, सातवां होता है एप्लीकेशन। ये सात लेयर है, हर लेयर का अलग अलग काम है, ये आपसे पूछा गया। अब आपसे ये पूछा गया कि किस लेयर का क्या काम है। ये थोड़ा सा मतलब विस्तृत चैप्टर होगा, आप पढ़ना पड़ेगा। अगर आपके पास समय है तो जाके पढ़िएगा। अभी हमारे पास समय की कमी है इसलिए हम डिटेल में नहीं जा सकते हैं। बीस मिनट लगेगा इसको पूरा समझाने में। जो मुख्य चीज़ है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं कि इनमें से कौन सा ऐसा लेयर है जिसमें मैसेज है वो बिट फॉर्म में आता है, तो वो मेरा फिजिकल लेयर है। फिजिकल लेयर में मैसेज है वो बिट फॉर्म में आता है। डेटा लिंक में मैसेज है वो मेरा फ्रेम के फॉर्म में आता है। उसके बाद नेटवर्क लेयर में मेरा मैसेज जो है वो मेरा फिजिकल डेटा वो मेरा पैकेट के फॉर्म में आता है। और उसके बाद मेरा ट्रांसपोर्ट लेयर पे जो मैसेज है वो मेरा आता है सेगमेंट के फॉर्म में। वो मेरा क्या आता है, सेगमेंट के फॉर्म में। तो किस लेयर में कौन सा मैसेज काम कर रहा है ये मैंने ऑलरेडी बता दिया। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, चूंकि बिट पूछा है तो राइट आंसर मेरा फिजिकल होगा। क्लियर है?
राइट आंसर मेरा क्या होगा? फिजिकल। थोड़ा सा शेयर करो यार। नेक्स्ट क्वेश्चन, और 20 क्वेश्चन बचा है, मैं भी तेजी से निकलना चाह रहा हूँ, ठीक है, मैं भी चाह रहा हूँ कि थोड़ा जल्दी काम हो जाए, ठीक है। रात का 10 बजा है भाई, मेरे को भी घर जाना है, ठीक है, और तुम्हें पता है कि दिल्ली कितनी सेफ है, ठीक है। चलिए, which network device is used to filter network traffic based on IP address. Filtration का काम कौन करेगा? तो फिल्टरेशन का काम इसमें से करेगा फायरवॉल। फिल्टर शब्द लिखा रहे तो फायरवॉल पे टिक कीजिएगा। फायरवॉल का काम क्या है, अगर कॉपी है तो साइड में लिख लो, it prevent from unauthorised attack, यानी कि हैकिंग वगैरह से बचना है तो फायरवॉल का इस्तेमाल करो। तो प्रिवेंट फ्रॉम अनऑथराइज अटैक कौन करता है? तो वो फायरवॉल करता है। बाकी सबके बारे में बताते हैं। राउटर एक ऐसा डिवाइस है जो नेटवर्क लेयर पे काम करता है और इसका काम है राउटिंग का काम करना और पैकेट ट्रांसफर करना। स्विचिंग का काम क्या होता है? स्विच एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो बेसिकली डेटा लिंक लेयर पे काम करेगा, डेटा लिंक लेयर का काम करेगा। और डेटा लिंक पे काम क्या करता है कि ये जितने भी कंपोनेंट होते हैं किसी भी लैन को, सबको एक साथ जोड़ने का। ये थोड़ा सा क्लिष्ट लग गया, आप इसको सरल करते हैं। आप समझो कि आप ऑफिस में गए हैं और ऑफिस में आपका एक इंटरनेट का कनेक्शन आया हुआ है। अब एक इंटरनेट का कनेक्शन वो मुझे 50 कंप्यूटर में जोड़ना है, तो सबके लिए 50-50 वायर थोड़ी ना खरीदेंगे। हम क्या करेंगे, एक वायर हम लेके आएंगे और उसको स्विच में कनेक्ट कर देंगे, एक स्विच में कनेक्ट कर देंगे और वहां से हम 50 कंप्यूटर को जोड़ देंगे। तो इसीलिए स्विच को बोला जाता है use to connect various component of LAN, एक लैन के सारे कंपोनेंट को जोड़ेगा। तो फिर मॉडेम क्या करता है सर? मॉडेम का काम है सिग्नल को कन्वर्ट करना, सिग्नल को एनालॉग को डिजिटल, डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट करना है। तो हम प्रीफर कर रहे होंगे मॉडेम के बारे में। तो मॉडेम का काम है सिग्नल कन्वर्जन का काम। समझ में आ गया, मॉडेम क्या करता है? तो सिग्नल कन्वर्जन का काम। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेटवर्किंग डिवाइसेस के बारे में समझिएगा, इसका फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेशन डिमॉड्यूलेशन का काम है, ये चीजें हो गई। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं, which of the following is a valid IP address. इनमें से कौन सा है जो एक वैलिड आईपी एड्रेस है और कौन सा नहीं है। सबसे पहले कौन सा वैलिड है अगर ये पहचानना हम सीख गए तो नॉन वैलिड तो टिक आउट कर लेंगे। याद रखिएगा कोई भी आईपी एड्रेस को पहचानने का तरीका क्या है। सबसे पहले ये चेक कीजिए कि 4 नंबर है कि नहीं, 4 नंबर चेक कीजिए, सब नंबर के बीच में डॉट है कि नहीं ये चेक कीजिए, और कोई भी नंबर 0 से 255 के बीच का होना चाहिए। अगर ये 3 कंडीशन मीट कर रहा है तो आप समझिए कि आपका आईपी एड्रेस सही है। 4 नंबर सबके बीच में डॉट और दूरी 0 से 255। पहला क्या कर रहा, 5 नंबर गलत हो गया। दूसरा क्या कर रहा, 256, ये भी गलत हो गया। तीसरा में क्या सारा कंडीशन मीट कर रहा है तो ये सही हो गया, और चौथा भी गलत है, यानी सही कौन है तो option number C is the right answer. IP address पहचानने का तरीका मैंने ऑलरेडी बता दिया, आप इसको टिक आउट कर सकते हैं। Next question, which of the following are register used to keep track of address of the memory location where the next instruction is to be stored. ये लिया गया है कंप्यूटर मेमोरी से क्वेश्चन।
ठीक है, ठीक है। चलिए अब अगले पॉइंट पे आते हैं। अगला पॉइंट क्या कहना चाह रहा है, which of the following register use to keep track of address of the memory location where the next instruction is to be store. ये सवाल जो लिया गया है, ये लिया गया है किससे, कंप्यूटर मेमोरी से, और वहां पे आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया था कि रजिस्टर का इस्तेमाल होता है सीपीयू के अंदर। पूछा यह गया है यहाँ पे आपसे कि इनमें से कौन सा ऐसा रजिस्टर है जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है। तो प्यारे बच्चों याद रखिएगा कि हमारा जो प्रोग्राम काउंटर एक ऐसा रजिस्टर है जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है। इसके बाद मेमोरी एड्रेस ऐसा रजिस्टर है जो क्या करता है, करंट इंस्ट्रक्शन के लोकेशन को स्टोर करता है। मेमोरी डेटा रजिस्टर क्या करता है, जो किसी भी इंस्ट्रक्शन के करंट डेटा को स्टोर करता है। चूंकि यहां पे नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन लिखा गया है इसलिए आंसर होगा प्रोग्राम काउंटर, ठीक है। अगर सिर्फ एड्रेस पूछा रहता तो मेरा होता मेमोरी एड्रेस रजिस्टर, ठीक है, ठीक है। और तो कुछ नहीं यहाँ पे। अब हाँ, एक और रजिस्टर के बारे में समझ, एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर क्या करता है, एक्यूमुलेटर क्या करता है दोस्तों, एक्यूमुलेटर एक ऐसा रजिस्टर है जो इंटरमीडिएट रिजल्ट को स्टोर करता है। इंटरमीडिएट रिजल्ट को स्टोर कौन करता है, इंटरमीडिएट रिजल्ट को स्टोर कौन करता है, तो वो मेरा एक्यूमुलेटर करता है। क्लियर है। चलिए next question, which in Google Chrome which shortcut key combine close the current active tab. कि आप गूगल क्रोम में बहुत सारा टैब ऐसे ओपन कर लेते हैं, ठीक है, तो आपको किस जिस करंट टैब पे आप काम कर रहे हो उसको अगर क्लोज करना चाह रहे हैं तो कौन सा शॉर्टकट की का यूज करेंगे, तो कंट्रोल डब्ल्यू से हम क्लोज कर रहे होंगे। क्लोज करने के लिए कंट्रोल डब्ल्यू। अगर नया टैब ऐड करना है तो कंट्रोल प्लस टी करेंगे, नया टैब ऐड होगा, ठीक है। Next question, sixty five is ASCII value of क्या है, सिक्सटी फाइव एस्की वैल्यू किसका होता है ये पूछा गया है, ठीक है। सिक्स, आप बहुत अच्छा समझाते हैं, thank you Vikas, thank you Vikas, thank you. तो पूछा ये गया है कि सिक्सटी फाइव है वो किसका एस्की वैल्यू है, ठीक है। चलिए तो प्यारे बच्चों याद रखिएगा सिक्सटी फाइव जो होगा वो एस्की वैल्यू किसका होगा, सिक्सटी फाइव जो होगा वो ए का होगा, ए का होगा, ए का सिक्सटी फाइव होता है, ठीक है। नहीं नहीं आई नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो आप इसको ऐसे याद रखिएगा, सिक्सटी फाइव आपका ए का है, अगर बी का पूछा जाए तो सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, सी पूछा जाए तो सिक्सटी सेवन हो जाएगा, ऐसे करके आप कोडिंग कर सकते हैं। एस्की क्या होता है इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। American, American standard, standard code for information interchange, for information interchange, information interchange, ठीक है, ये पूछा गया। थोड़ा सा इसके बारे में बताते हैं कि जब हम कीबोर्ड में कोई भी की प्रेस करते हैं उसका एक एस्की वैल्यू निकलता है। आप इसको ऐसे समझिए कि आप जब ए प्रेस करते हैं उसका कुछ बाइनरी वैल्यू बनता है वन जीरो और वन जीरो समथिंग। तो ये कन्वर्ट करने के लिए नियम जो दिया है वो कौन दिया है, वो एस्की ही दिया है। तो ये बोलता है कि हम किसी का कन्वर्ट करेंगे तो सात बीट में ही करेंगे। तो कभी-कभी पूछा भी जाता है एस्की का लेंथ कितना होता है, तो वो मेरा सेवन बीट होगा, ठीक है। चलिए तो ये याद रखिएगा, एस्की का फुल फॉर्म यहाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। अगला सवाल है, हाँ ये थोड़ा सा मजेदार चीज आ गया।
Installing an unwanted software without the knowledge of the user of the computer, stealing internet users data and other sensitive information is known as a, that is called the spyware. शायद इसके बारे में चर्चा की है, थोड़ा सा दो तीन चीजें जो बता देते हैं यहाँ पे। सर स्पाईवेयर क्या है? तो स्पाईवेयर एक तरह का मालवेयर है जो आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाता है, तो आपके कंप्यूटर का इंफॉर्मेशन चोरी करता है, किसी और को ट्रांसफर करता है बिना आपकी जानकारी को, उसे हम लोग स्पाईवेयर कहते हैं। सर फिर रैंसमवेयर क्या होता है? रैंसमवेयर एक ऐसा मालवेयर होता है, अगर ये आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो गया तो आपके किसी फाइल को इनक्रिप्ट कर देगा और उसको डिक्रिप्ट करने के लिए रैंसम अमाउंट का डिमांड करता है, यानी कि फिरौती की मांग करता है, उसे हम लोग कहते हैं रैंसमवेयर। तो फिरौती जैसा अगर सेंस निकलेगा तो रैंसमवेयर पे टिक कर देना। सर ट्रोजन क्या होता है? ट्रोजन हॉर्स एक ऐसा मालवेयर होता है जो आपके कंप्यूटर में अगर इंस्टॉल हो गया तो ये प्रिटेंड करेगा एज ए लेजिटिमेट सॉफ्टवेयर, यानी कि कोई अननोन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है और वो प्रिटेंड करेगा कि हम वैध सॉफ्टवेयर है। आप इसको ऐसे समझिए कि वो अवैध सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया है और आपको ये विश्वास दिला रहा है कि हम वैध सॉफ्टवेयर है, और वो आपके सिस्टम से कुछ जानकारी है वो चो-, चोरी करता है और मतलब ट्रेवल कर दूसरे को ट्रांसफर कर रहा है, तो वो मेरा की लॉगर हो गया। की लॉगर क्या होता है कि some software pretend as a legitimate software, यानी कि अवैध सॉफ्टवेयर वैध सॉफ्टवेयर की तरह काम कर रहा है, तो वो मेरा हो गया कि, आ, कि, आ, सॉरी, वो मेरा हो गया ट्रोजन हॉर्स। जैसे कि हमारा टिकटॉक वगैरह था, जैसे कि हमारा यूसी ब्राउजर वगैरह था, वो इसी तरह का सॉफ्टवेयर था, ठीक है। तो ये सब मेरा मालवेयर का टाइप हो गया। सर ये की लॉगर फिर क्या होता है? तो की लॉगर एक तरह का मालवेयर है, ये आपके कंप्यूटर में जब इंस्टॉल होता है तो आपके की स्ट्रोक बिहेवियर को रीड आउट करता है। अभी मैंने बताया कि हर ए का एक बाइनरी वैल्यू है, ए का एक बाइनरी वैल्यू होता है, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई बच्चा ए प्रेस कर दिया है तो उसका बाइनरी वैल्यू पता है वन जीरो वन जीरो होगा। अगर मान लीजिए मेरा पासवर्ड ए बी सी है तो कोई भी इसको डिकोड कर सकता है ए बी सी को। तो ये जो हम लोग की स्ट्रोक डालते हैं उसके बिहेवियर को रीड आउट करने के लिए एक मालवेयर का इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम लोग कहते हैं की लॉगर। और इसी से बचने के लिए हम लोग वर्चुअल कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो की लॉगर भी एक तरह का मालवेयर। तो ये सब बीमारियां हैं, ये तो all are type of malware, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और unwanted software intended to pitch advertisement upon the user screen most often within the web browser. इनमें से कौन सा है? हाँ, नॉन, नॉन नॉन सेल्फ रिप्लिकेटिंग भी होता है, वायरस भी, हाँ, नॉट सेल्फ रिप्लिकेटिंग भी होगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। इनमें से कौन सा जो अनवांटेड सॉफ्टवेयर, अनवांटेड एडवर्टीजमेंट आपके कंप्यूटर में आ रहा है उसे क्या कहेंगे? उसे हम लोग कहते हैं एडवेयर। थोड़ा सबके बारे में यहाँ पे भी चर्चा कर लेते हैं। शेयरवेयर ऑलरेडी एक तरह का सॉफ्टवेयर है जो आपको ट्रायल वर्जन मिलता है, ये मालवेयर का टाइप नहीं है। एडवेयर अनवांटेड एडवर्टीजमेंट आपके मोबाइल में आता रहता है, जो आप देखते हैं कि प्रचार होता रहता है, बहुत सारे ऐप के बारे में बताता रहता है, वो आपका एडवेयर है। उसका बस मकसद होता है प्रचार करना। स्पाईवेयर क्या होता है? स्पाईवेयर एक तरह का मालवेयर होता है, आपके कंप्यूटर में अगर इंस्टॉल हो गया तो आपका इंफॉर्मेशन चोरी करके किसी और को दे रहा है बिना आपकी जानकारी का। रैंसमवेयर ऑलरेडी बता चुके हैं, तो इसमें कुछ ऐसा जानकारी नहीं कि नहीं बता। तो एडवेयर इसका राइट आंसर हो गया। Next question, what is the term used to describe malicious from that replicate itself and spread the other computer without the user knowledge? ठीक है, रिप्लिकेट इटसेल्फ करेगा और ये खुद को रिप्लिकेट करेगा और क्या कर रहा है कि स्प्रेड भी करेगा, तो वो मेरा वायरस हो गया, ठीक है, वायरस। याद रखिएगा वायरस एक तरह का मालवेयर होता है, ये किसी फाइल के साथ अटैच होकर आपके सिस्टम में आता है और इसका मकसद क्या होता है, इसका मकसद होता है आपके सिस्टम को, फाइल को करप्ट करना, फाइल करप्ट करना। और ये मेरा सेल्फ रिप्लिकेटिंग मेरा नहीं होता है, ठीक है, सॉरी ये सेल्फ रिप्लिकेटिंग होता है यानी खुद को दोहरा सकता है, ठीक है। और तो कुछ इसमें टर्म नहीं जो समझाना होगा, फायरवॉल समझा चुके हैं, इंक्रिप्टर समझा चुके हैं, राउटर समझा चुके हैं। Next question, which of the following device used to connect similar LAN with same protocol? Similar LAN with same protocol पे काम कौन करेगा, वो मेरा ब्रिज करेगा। और वही अगर लिखा रहता कि different network with different, different network, different network architecture, अगर ऐसा कुछ लिखा रहता तो गेटवे पे टिक करते हैं। और इसको एक लाइन और भी लिखा, कौन है जो प्रोटोकॉल कन्वर्टर का काम करेगा, प्रोटोकॉल कन्वर्टर का काम कौन करेगा, तो यही मेरा प्रोटोकॉल कन्वर्टर का भी काम करता है। तो ये this is about the gateway और this is about the switch. Similar है तो ब्रिज और डिफरेंट है तो गेटवे, ठीक है। और तो कुछ नहीं, राउटर के बारे में ऑलरेडी बता चुके हैं, स्विच के बारे में भी बता चुके हैं। चलिए next question, offer the ability to query the data and insert data. ये डेटाबेस से सवाल है, पूछा ये गया है, आ, पूछा यह गया है कि इनमें से कौन सा है जो आपको ऑफर करेगा ability to query the data and insert update and delete tuple. तो इसके लिए कौन करेगा, वो मेरा डी डी, वो मेरा डीएम कहाँ गया, D D D D M L, D M L. ये डेटाबेस से लिया गया। डेटाबेस में दो तीन चीज़ है जो आपको समझना चाहिए। डेटाबेस में जो क्वेरी करने के लिए हम लोग किस लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं, एसक्यूएल का। एसक्यूएल का मतलब है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। और ये क्या करता है, स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज हो गया, ठीक है। Your teaching style is super, thank you बेटा, thank you, ठीक है। तो बेसिकली ये हो गया स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज है जो बेसिकली काम क्या करता है, तो आपको डेटाबेस से क्वेरी आउट करने के लिए हम लोग इसी लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। और इसमें मल्टीपल कमांड का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि मेरा डीडीएल एक होता है, तो डीडीएल एक, एक ऐसा लैंग्वेज कमांड है जिसका इस्तेमाल किया जाता है डेटाबेस को डिफाइन करने या डिस्ट्रॉय करने। उसी प्रकार डेटाबेस को अगर मॉडिफाई करना है, मॉडिफाई करने का मतलब ये होता है कि अगर टेबल में कोई रिकॉर्ड हम इन कर रहे हैं, कोई रिकॉर्ड आउट कर रहे हैं, इन सब कामों के लिए कुछ अगर बना है तो वो मेरा डीएमएल बना है। तो राइट आंसर मेरा हो गया डीएमएल, सॉरी डीएमएल, ठीक है। सबके बारे में बताते हैं सर, टीसीएल में क्या क्या आता है। टीसीएल में मेरा कमिट आता है, टीसीएल में मेरा कमिट आता है और रोल बैक आता है। कमिट रोल बैक है वो मेरा टीसीएल में आता है। डीसीएल में मेरा ग्रांट एंड रिवॉक आता है, ग्रांट एंड रिवॉक है वो मेरा डीसीएल में आता है, डेटा कंट्रोल लैंग्वेज में। और डीडीएल में क्या आता है, डीडीएल में आता है मेरा क्रिएट आता है, क्रिएट आता है, ऑल्टर आता है, ऑल्टर आता है, अपडेट आता है, अपडेट आता है, ये ड्रॉप आता है, ये सब कमांड है वो मेरा डीडीएल के अंदर आता है। तो इसका यूजेस भी आपके दिमाग में देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल मैंने एग्जाम्पल से बता दिया, ठीक है। चलिए next question, इसको बढ़ते हुए क्रम में सजा ऑलरेडी हम बता चुके हैं, तो अब बहुत दिक्कत नहीं होगा आपको। तो सबसे छोटा बिट होगा, बिट के बाद बाइट होगा, बाइट के बाद नहीं, तो याद रखिएगा सबसे छोटा क्या होगा, बिट है, बिट के बाद बाइट है, बाइट के बाद फील्ड होगा, फाइल के बाद रिकॉर्ड होगा, रिकॉर्ड के बाद फाइल होगा, फाइल के बाद डेटाबेस। ये वाला क्वेश्चन बहुत फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है बढ़ते हुए क्रम में और घटते हुए क्रम में, तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Buffer is required for real time traffic, ठीक है। आ, इनमें से कौन है जो एक तरह का, जब आप इसको ऐसे समझिए, required for real time traffic, जब हम वेबसाइट हम सर्च कर रहे हो तो उस समय रियल टाइम ट्रैफिक करें, यानी कि रियल टाइम मेरे वेबसाइट पे विजिट हो, उसके लिए किसका इस्तेमाल करता है? तो बिल्कुल यहाँ पे हम लोग कहते हैं इसके, आ, इसको ऐसे कह दो, playback, playback buffer, playback buffer, playback buffer, ठीक है। ये थोड़ा एडिशनल क्वेश्चन है, जैसे मैंने ऑलरेडी आप जिस एग्जाम की तैयारी में करते हैं, अपडेट इन डीडीएल नहीं, अपडेट डीडीएल में नहीं होगा, अपडेट डीडीएल में लिख दिए क्या? नहीं नहीं सॉरी सॉरी, अपडेट नहीं होगा, ड्रॉप होगा और यहाँ पे ट्रंकेट होगा, ट्रंकेट होगा, सॉरी थैंक यू, ट्रंकेट होगा और रीनेम होगा, रीनेम होगा, हड़बड़ी में थोड़ा सा कुछ लिखा गया, तो ड्रॉप है, ट्रंकेट और रीनेम यहाँ पे आएगा, थैंक यू, ठीक है। नहीं नहीं प्लेबैक होगा यहाँ पे, playback buffer is required for real time traffic, ठीक है, प्लेबैक। अगला है which option MS PowerPoint allow to change the colour schema in presentation. Colour schema अगर चेंज करना चाह रहे हैं तो क्या इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं कलर, मैं इसको दिखा भी दूं क्या कलर स्कीमा किसके अंदर है, देखो कलर इसका व्यू के अंदर है, आपका व्यू के अंदर है, आप आ रहा है, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पे किसके अंदर, आप देख रहे हैं कलर स्कीमा यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो ये किसके अंदर है, तो आप डिजाइन आइडिया जी नहीं, डिजाइन वेरिएंट, डिजाइन थीम, कहाँ गया कहाँ गया जूम मेरा नॉर्मल आओ जी, स्लाइड शो करंट। तो याद रखिएगा अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे तो हम लोग क्या करेंगे, आ, आ, हम लोग वेरिएंट में जाके कलर चेंज कर सकते हैं, वेरिएंट में जाके कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a Java code editor. इनमें से कौन सा जावा कोड एडिटर नहीं है? नोटपैड है, एडिट प्लस है, नेटबिन भी है, एम एस वर्ड है, ये मेरा जावा एडिटर नहीं है, ठीक है। जावा को कोड को हम लोग यहाँ पे एम एस वर्ड में नहीं लिख सकते क्योंकि बाकी सब में लिख सकते हैं। ये एडिटर क्या है ये समझिएगा, editor just like a diary, computer में एक डायरी, एक डायरी होता है ना, रफ डायरी, जिसमें लोग कुछ भी लिख लेते हैं। आपको उसमें घर की सब्जी के बारे में लिखना है, कंप्यूटर के नोट्स के बारे में लिखना है, कहीं भी चीजें लिखना है, लिख देते हो। तो बेसिकली पूछा यही गया है यहाँ पे कि आप जब जावा कोड लिखते हो उसके लिए एक प्रमुख डायरी का इस्तेमाल कौन किया जा सकता है, तो नोटपैड तो भाई इनबिल्ट है, इसका इस्तेमाल होता है, एडिट प्लस भी होता है, नेटबिन भी होता है, एम एस वर्ड नहीं है, ये मेरा डॉक्यूमेंटेशन सॉफ्टवेयर है, लेटर वगैरह लिखने के लिए इसका इस्तेमाल होता है, तो ये मेरा नहीं होगा। Next question.
The facility allow customer to purchase the item they want to online and pick them from their physical store. Margin the convenience of e-commerce with the benefit of physical retail store. ठीक है, वो उसे क्या कहेंगे, यानी कि ऑनलाइन में जाके आप जो परचेज करते हैं उसको किस तरह आप जस्टिफाई करेंगे, ये पूछा गया है। ऑनलाइन जाके करते हो ना आप आजकल फ्लिपकार्ट वगैरह में सारा ऑर्डर करते हो, तो वो कैसे जस्टिफाई करोगे? Click and send, click and purchase, click and reserve या क्लिक एंड कलेक्ट, क्या करेंगे? तो सिंपल सा बात है, हम क्लिक करेंगे और परचेज कर लेंगे, क्लिक एंड परचेज करेंगे, ठीक है, क्लिक एंड परचेज करेंगे, right answer. Next question, which shortcut keyword use to insert a new comment in a document? क्या हो गया? चलिए, इस सवाल शॉर्टकट की से सवाल पूछा गया है, तो आपसे पूछा गया कमेंट बॉक्स करने के लिए, ठीक है। चलिए चलिए, हाँ नहीं नहीं, कंट्रोल एन नहीं होगा। अगर मैं बात करता हूँ कमेंट बॉक्स में, कंट्रोल अल्ट प्लस एम होगा, control plus alt plus M हो रहा होगा, ठीक है। चलिए बिल्कुल सही, जिनका सी बोला वो सही जा रहा है। अगला है the technology that allow brick a mortar retail store to send message directly to the smartphone of the customer, ठीक है। कस्टम आजकल क्या होगा ना कि बहुत सारा आपको मैसेजेस आना स्टार्ट, ये थोड़ा एडिशनल टेक्नोलॉजी से क्वेश्चंस लिया गया है, जिसको कहते हैं ना कि एडवांस टेक्नोलॉजी, उससे क्वेश्चंस लिया गया। तो कौन सा ऐसा टेक्नोलॉजी जिसमें क्या किया जाता है कि आपको बहुत सारा मैसेज आता है, फ्लैश मैसेज आता है कि ये ऐड आ गया है, ये ऑफर आ गया, इन सारे चीज़ों के बारे में आपको जानकारी दी जाती है, वो क्या कहा जाता है? वो मेरा बिग डेटा कहा जाता है, बिजनेस सीआरएम का, बिटकॉइंस या बिकॉन्स, उसे हम लोग बिकॉन्स कहते हैं। अब बाकी सबके बारे में बात कर लेते हैं। सर बिग डेटा क्या होता है? बिग डेटा क्या होता है? आज के दौर में जितना ओटीटी प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख रहे हैं उसमें बहुत large amount of data store करने की आवश्यकता पड़ती है। तो अब मेरा डेटाबेस का एक नया फॉर्म आ गया, दैट इज बिग डेटा, जो डेटा को सिर्फ स्टोर भी नहीं करता, डेटा को एनालाइज भी करता है। इसलिए डेटा साइंटिस्ट का नया पोस्ट खड़ा हो गया, आपने सुना होगा अगर आईटी से थोड़ी बहुत जानकारी आपकी होगी तो, ठीक है। बिजनेस सीआरएम ये छोड़ दो, इससे रिलेटेड। बिटकॉइंस क्या है? बिटकॉइंस एक तरह का वर्चुअल करेंसी है, जैसे आपने सुना होगा अभी के टाइम में बहुत चल रहा है। बिटकॉइन किस पे काम करता है? तो मेरा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करता है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो गया? बिकॉन्स है, जो एक टेक्नोलॉजी है जो बेसिकली आपको कस्टमर को जो एड वैड दिया जाता है उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। Next question, vector and raster the two type of computer graphics. जो इमेजेस हम लोग देखते हैं वो कितने प्रकार का है? तो दो प्रकार का होता है। आप इमेज कभी भी देखते होंगे तो आपको इमेज इस तरह दिख रहा होगा, या तो इस तरह दिखेगा, या तो इमेज इस तरह दिख रहा होगा। ये दो तरह से ही इमेज बनता है। तो कोई बड़े बड़े बैनर वगैरह देख रहे होंगे तो आपको इस तरह दिख रहा होगा, और कोई भी अगर फोटो क्लिक कर रहे होंगे कैमरा तो आपको इस तरह दिख रहा होगा। तो इस इमेज को कहते हैं वेक्टर इमेज, इस इमेज को कहते हैं वेक्टर इमेज, और इस इमेज को कहते हैं रास्टर इमेज, ठीक है, इसे हम लोग कहते हैं रास्टर इमेज। तो पूछा क्या गया है? वेक्टर रास्टर, तो क्या हो जाएगा? Vector and raster image the two type of image, vector and raster is the two type of image.
अगला क्या है, drawing photographs, movie and simulation come under the category of animation, ठीक है। एनिमेशन क्या होता है? मूविंग पिक्चर को हम लोग एनिमेशन कहते हैं। आपने एक मूवी देखी होगी तारे जमीन पे। तारे जमीन पे एक मूवी बहुत अच्छा सीन था जो दर्शील सफारी था, वो क्या किया था, अपनी मम्मी पापा से दूर होने के लिए, दूर होने का जो क्रम था उसको एक ड्राइंग के माध्यम से दिखाया था। यानी कि वो पेज ऐसे स्क्रॉल कर रहा था तो रियल में लग रहा था कि अपने मम्मी पापा से दूर हो रहा था। तो that is called animation, moving picture. तो यही हमारा चीज है यहाँ पर। एनिमेशन क्या कहते हैं? मूविंग पिक्चर को हम लोग एनिमेशन कहते हैं, ठीक है। चलिए, और मल्टीमीडिया क्या होता है? तो combination of audio, video, text, image is known as a multimedia, ठीक है। तो that is the answer is animation. Next question है, what is the primary purpose of search engine? Sir Google का क्या प्राइमरी पर्पस है? प्राइमरी पर्पस यानी गूगल, गूगल का प्राइमरी पर्पस क्या है? ट्रांसमिट ईमेल करना या स्ट्रीम वीडियो करना या इंडेक्स एंड रिट्रीव कंटेंट। तो बेसिकली ये क्या करता है, किसी भी कंटेंट को इंडेक्स करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, इंडेक्सिंग करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। Search engine, uh, search engine which takes input from a user and simultaneously send out query to the third party search engine in, uh, engine, uh, for result is. सवाल क्या कह रहा है वो समझिएगा पहले। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आप गूगल में चले गए और गूगल में जाके या वहां पे याहू के बारे में सर्च कर रहे हैं, यानी एक सर्च इंजन में जाके दूसरे सर्च इंजन के बारे में सर्च कर रहे हैं, उसे क्या कहा जाएगा? That is called, uh, that is called, uh, meta search. उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग मेटा सर्च कहते हैं। सर्च में एक गूगल में चले गए और वहां पे आप मेटा के बारे में सर्च कर रहे हैं, या फिर वहां पे गूगल में चले गए और वहां पे आप याहू के बारे में सर्च कर रहे हैं, बिंग के बारे में सर्च कर रहे हैं, that is called meta search. Search about search is known as a meta search, ठीक है। ग्राफिक्स कहने का मतलब ही होता है इमेज, ठीक है। इमेज का मतलब ही है ग्राफिक्स, ठीक है। ठीक है प्रियंका, समझ में आ गया आपको? नेक्स्ट क्वेश्चन, और आज के अंतिम सवाल में सेंचुरी लग चुका है मेरे बैट से और सौवां सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है, ठीक है। What shortcut key use to open the hyperlink? Hyperlink को ओपन करने का शॉर्टकट की क्या होता है? हाइपरलिंक का शॉर्टकट की है control plus K, control plus K, ठीक है। तो कंप्यूटर को आ, क्या कहते हैं, कंट्रोल प्लस के है। तो प्यारे बच्चों आप लोग शॉर्टकट की वगैरह पूरा देख लीजिएगा, बहुत अच्छे से देख के जाइए, जितना मेरे साइड से हो सका एक क्लास में मैंने आपको कर दिया। एक क्वेश्चन आ गया, एक सौ एक नंबर भी देख लो। What is the valid zoom, M S Word का मिनिमम और मैक्सिमम जूम कितना होता है? याद रखिएगा एम एस वर्ड का जो जूमिंग होता है मिनिमम दस परसेंट, मैक्सिमम पाँच सौ परसेंट होता है, ठीक है। वही अगर एक्सेल और पावर पॉइंट के बारे में पूछा जाए, एक्सेल और पावर पॉइंट के बारे में पूछा जाए तो वो हमारा होता है दस परसेंट और चार सौ परसेंट, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? दस परसेंट और पाँच सौ percent is the right answer, ठीक है। चलिए तो प्यारे बच्चों ये था आज का सवाल। मैं उम्मीद करूंगा इस क्लास से आप बहुत लाभान्वित हुए होंगे। यानी अब अब एग्जाम में अब इतना तो श्योर हो गया होगा कि डिस्क्वालीफाई नहीं कीजिएगा, नंबर आगे पीछे कर सकते हैं क्योंकि आपकी पहले की मेहनत भी है वो भी काम आ रही होगी, लेकिन आपको सब कुछ एक साथ पहुंचाने का काम मैंने कर दिया यहाँ पे। आई होप, मैं चाहूंगा कि आप इसका लाभ उठाएंगे और एग्जाम में अच्छा करके आएंगे, ठीक है। कैसा लगा सेशन मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ एक जानकारी और दे दूं, अगर आप अपकमिंग किसी भी टीचिंग एग्जाम के लिए तैयारी करना चाह रहे हैं तो टीचिंग महापैक पे आज आप इनरोल कर सकते हैं अपकमिंग एग्जाम के लिए, क्योंकि आज टीचिंग महापैक है वो आपका डबल वैलिडिटी पे अवेलेबल है। आप टीचिंग के जितने भी एग्जाम होंगे, आ, अगर मैं बात करूं आने वाले समय केवीएस का एग्जाम होना है, सीटेट का एग्जाम होने वाला है, या फिर कोई भी आपका एनवीएस का, आपका बिहार स्टेट का एग्जाम, ये सारी क्लासेस आपको इसके अंदर मिल जाएगी। तो मैं आपसे ये करूंगा, अगर रियल में आप चाहते हो कि एक शिक्षक बने 2024 में, तो आपके पास एक अस्त्र जरूर होना चाहिए, वो मेरा टीचिंग महापैक। इसमें सारी क्लासेस आपको मिल जाती है हर एग्जाम के लिए, अलग अलग आपको इनरोल करने की जरूरत नहीं है, आपका एक ही क्लास काफी है। सर आपके साइड से क्या योगदान है? मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप इस कोर्स में इनरोल करते हैं तो जैसे आप Y706 का इस्तेमाल करेंगे, याद रखिएगा Y706 का इस्तेमाल करेंगे, आपको यहाँ पे 77 टू 80% का डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आज ही आप इनरोल करते हैं तो आपको डबल वैलिडिटी भी मिलेगा, यानी कि 6 महीना का लोगे 6 महीना एक्स्ट्रा मिलेगा, 12 महीना लोगे 12 महीना आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। That is a contribution from my side Y706, ठीक है। मैं आ, मैं उम्मीद करता हूं कि इस सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन आपको कैसा लगा अपना रिव्यू मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो wish you all the best. Exam में अच्छा करके आइए, मचा के आइए और बस सफलता लेके आइए। मिलते हैं फिर यहीं पर, हम यहीं पे ऑफिस में आइए, सफलता एक जश्न मनाया जाएगा और एक बढ़िया सा गेट टुगेदर किया जाएगा, ठीक है। Take care, good luck, wish you all the best. जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले क्लास में, तब तक ले गुड बाय, जय हिंद।